जब मुझे डॉक्टर्स ने कहा कि तुम खड़े नहीं हो पाओगे क्योंकि तुम्हें रूमेटाइड अर्थराइटिस हो गया और ये माइंड से है, क्योंकि आपको तो स्टेरॉइड खाने जीवन भर।
हाँ।
मेरे सारे बालें उड़ गए और पैचिस में उड़ा करते थे, ऐसे निकला करते थे और डॉक्टर ने कहा था कि ये तो कभी बचेंगे ही नहीं, सेल्स खत्म हो गई। जैसे ही मैंने सांख्य दर्शन पढ़ा तो मुझे law of attraction का रियल मीनिंग वहां से पता चला।
ओके।
यद्यपि बहुत सारी किताबें बाद में आई, तो हम इंडियंस को एक चीज़ है कि हम दूसरी किताबों को हम बहुत लाइक करते हैं, न करनी भी चाहिए, हमें किसी को डिस्काउंट नहीं करना।
हम्म। हम्म।
पर जैसे ही मैंने सांख्य दर्शन को पढ़ा उसमें लिखा था कि प्रकृति यानी कि ये जो यूनिवर्सल इंटेलिजेंस है, ये किसी भी, ये हर चीज़ का रॉ मटेरियल है, ये सब चीज़ें यहीं से आई और यहीं पर मिल जाएंगी एक दिन।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अगर आप हार्ट में किसी भी गिल्ट को लिए घूम रहे हैं तो ये आपकी वेगस नर्व को मार रही है। ये वेगस नर्व आपके हार्ट से आपकी हाइपोथैलेमस और आपके हार्ट से आपके गट बैक्टीरिया तक जाती है, जहां से आपकी गट I mean instinct आती है, वो तो मर चुकी है। तो जब भी आप law of attraction के साथ जुड़ना चाहें तो इंटेंशन एंड इंटेंसिटी की बात करें, तब you will awaken the god of miracles. मैं एक बात बताऊं आपको, आपका माइंड जिसको आप माइंड कहते हैं, ये एक आइडिया क्रिएट करता है, इसे ब्रह्मा कहते हैं।
हम्म।
जो आपका डुअर है वो आपका शिव है, शव प्लस एनर्जी, यानी कि वो बॉडी है, वो किसी भी तांडव को करने के लिए तैयार है।
बिल्कुल।
और तीसरी चीज है जो आपका क्रिटिक है, ये आपका विष्णु है। याद रखिएगा, ब्रह्मा से शिव को नहीं जाएगा मैसेज, वाया विष्णु जाएगा। मैं और आप यहाँ podcast कर रहे हैं, ठीक है ना, और मैंने आपको एक मैसेज भेजा था कि ये मैं podcast इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि मुझे अमित ने बुलाया है, मुझे ऐसा लग रहा है कि अमित जिससे मेरी कभी बात नहीं हुई है, उसने मुझे फ़ोन इसलिए नहीं किया है, बल्कि कोई आदमी है इस दुनिया में जो इस podcast की इंतजार कर रहा है और इस समय देख भी रहा है।
हम्म। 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 करेक्ट। हम्म, हम्म।
वो चीज़ क्वांटम फिजिक्स आज पढ़ा रही है, हमारे उपनिषदों में बहुत पहले है। उसका नाम इंग्लिश में मैं बता सकता हूँ, उसका नाम है प्रीकॉग्निशन।
ओके।
प्रीकॉग्निशन का मतलब है जब आप अपने फ्यूचर को देखने लगते हैं, ये होगा। याद रखिएगा, आप भी अपनी चेस बोर्ड पर अपनी चाल चलते हैं और एक चाल ऊपर वाला चलता है और आपसे बेहतर जानता है कि आपको वो किस समय पर चाहिए।
हम्म। <laughs>
जब मैं न्यूरॉन्स को पढ़ रहा था तो मैं उनकी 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 तरीकों को पढ़ रहा था कि कैसे हमारा ब्रेन सेल्स, हमारे अंदर ब्रेन के अंदर एक फैक्टर होता है अमित, उसको हम कहते हैं reticular activating system.
हम्म, हाँ।
Reticular activating system एक physical part of the brain है। वो ये तय करता है कि आपके किस थॉट को वो यूनिवर्स में भेजे और यूनिवर्स के किस फोकस को आप तक पहुंचाए।
हम्म। हम्म।
तो याद रखिएगा, law of attraction का एक रूल बता रहा हूं मैं आपको। जब भी जीवन में आपके चलता हुआ काम बंद हो जाए, जब भी आपके सामने रोड ब्लॉक ऐसा है कि अब क्या करूं, जब भी आपकी लाइफ में एक ऐसी चीज आ जाए जिसको आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था, समझ लीजिएगा यूनिवर्स आपको एक बड़ा मैसेज देना जा रहा है।
हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और वापस से law of attraction के बहुत ही अमेजिंग podcast में। और आज के जो हमारे गेस्ट हैं वो बहुत ही ज्यादा स्पेशल हैं। आज जो सारी चीजें हमें समझाने वाले हैं वो NLP इंडस्ट्री में 33 ईयर से हैं और आप ये भी कह सकते हैं कि शायद इंडिया में NLP के बारे में बात करने वाले वो पहले इंसान थे जो 1993 में law of attraction, manifestation, NLP इन सब चीज़ों के बारे में उन्होंने बात करना शुरू की थी। तो आज वो खास गेस्ट हैं Ram sir, ram verma sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं बहुत नर्वस भी हूँ और बहुत एक्साइटेड भी हूँ क्योंकि मैंने यूट्यूब पर आपकी बहुत सारी वीडियो देखी हैं और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि I think मैं उनमें से एक हूँ जिन्होंने, जिनकी लाइफ में आपके कंटेंट से बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है sir.
Thank you. Thank you Amit, thank you very much. मैं भी आपकी बहुत सारी वीडियोस देखी भी हैं और सुनी भी हैं, और ये शायद manifestation का एक लो है कि हम मिल रहे हैं। हाँ।
Thank you sir, thank you sir, thank you. तो आज सर हम बहुत सारे एस्पेक्ट के बारे में बात करेंगे, बट मैं शुरुआत इस चीज़ से करना चाहूँगा, जैसे, जैसे मैं बहुत ज़्यादा law of attraction के बारे में, manifestation के बारे में, सबकॉन्शियस माइंड की पावर के बारे में बात करूँगा, बट मुझे लगता है एक, एक, एक और ऐसी चीज़ है जो कि अपने आप में बहुत बड़ी है, जो कि है NLP. और आप NLP के बारे में बहुत बात करते हैं। तो पहले तो मैं आपसे ये समझना चाहता हूँ सर, NLP है क्या? एक आम भाषा में अगर समझाया जाए तो NLP क्या है?
देखिए, सिंपल सी बात यह है कि जब हम पैदा होते हैं अमित, तो हमारी लाइफ में हमें दो चीज़ें गिफ्ट में मिलती हैं। एक है हमें बॉडी, जिसमें हम साठ ट्रिलियन सेल्स कहते हैं, हड्डियाँ जो सारी मिला के, और एक है हमारा इस शरीर को चलाने का सॉफ्टवेयर, जिसे हम माइंड कहते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
इस सॉफ्टवेयर में, इस सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए हमारे पास करीब करीब छियासी बिलियन ब्रेन सेल्स हमें मिलती हैं।
ओके।
अगर आप कभी भी ब्रेन को देखते हैं तो जो चिपचिपा सा ऊपर पदार्थ दिखाई देता है वो ब्रेन सेल्स हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
और एक रेत के दाने में एक लाख ब्रेन सेल्स आ जाती हैं। कमाल की बात यह है कि उसके बाद भी ये फिजिकली आपस में टच नहीं करती, यानी कि इनके बीच में एक बैरियर होता है।
ओके।
हर एक ब्रे, ब्रेन सेल्स के अंदर करीब करीब बयासी जीबी की मेमोरी का स्पेस होता है। इन्हें हम, हाँ, हर एक ब्रेन सेल की जो मेमोरी स्पेस है वो एटी टू जीबी के करीब है।
हर सेल के बीच में?
और कमाल की बात यह है कि जब हम कहते हैं ना कि जी उम्र में हम एक परसेंट ब्रेन भी यूज़ नहीं करते, तो एक परसेंट भी नहीं करते, इससे भी कम नहीं करते हम तो, क्योंकि ब्रेन सेल जैसे ही आप यूज़ करेंगे ये न्यूरोजेनेसिस के द्वारा, यानी कि अपने आप को इंक्रीज़ करने लगती हैं आपके बेनिफिट के लिए। तो जब हम पैदा होते हैं तो हमें एक माइंड मिलता है, ताकि हमें एक सॉफ्टवेयर मिल जाए कि हमारा, हम कैसे चीज़ों को देखेंगे, कैसे मैं आपका नाम याद रखूँगा, कैसे ये पानी है इसे पानी कहूँगा, कैसे मैं अपनी लाइफ को बदलूँगा।
हम्म, हम्म,
तो वो थॉट क्रिएट करने के लिए हमारे पास एक स्पेशल स्पेस होता है। जैसे सी ड्राइव होती है तो वो तो कंप्यूटर को चलाती है, तो एक सी ड्राइव मिलती है कि हमारे बाल कितने बड़े होंगे, हमारी हाइट कितनी होगी, हमारा हड्डियाँ कितनी बड़ी होंगी, वो तो हमें ऊपर से ही मिलता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन एक स्पेशल हमें स्पेस मिलता है माइंड में, वो स्पेस बेसिकली भरने लगता है लोगों की बातें सुनकर, इवेंट खराब आई अच्छी आई।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब वो जब आता है तो कई बार बेकार की इवेंट हमारी लाइफ में हमारी बॉडी को और हमारे बिहेवियर को बर्बाद करने लगती हैं।
हम्म।
इस स्टडी को किया गया 1970s में, जिसका नाम रखा गया Neuro-Linguistic Programming, यानी कि 80 बिलियन न्यूरॉन्स आखिर किस भाषा से प्रभावित होते हैं या प्रोग्रामिंग उनकी हो जाती है।
हम्म। हम्म।
किसी ने कहा ये गलत बात है तो ज़िंदगी भर हम उसको गलत मान लेते हैं।
हम्म, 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 हम्म।
ठीक है ना, आपकी टीचर ने बोल दिया तुम तो एक दिन बड़े आदमी बनोगे और एक दिन आप बन भी गए।
हम्म।
वहीं किसी टीचर ने कह दिया तुम कुछ नहीं कर पाओगे, तो आपसे आपके पास वही शब्द अब तक भी पीछा कर रहे हैं बहुत सारे लोगों के। तो इसका मतलब है कि हमारे न्यूरॉन्स किसी लैंग्वेज के द्वारा प्रभावित होते हैं।
हम्म।
अब सवाल उठता है कि अगर हमारे न्यूरॉन्स किसी भाषा के प्रति अगर, अ, प्रोग्राम हो गए तो बीमारी के लिए अगर प्रोग्राम हो गए तो बड़ा नुकसान है, ठीक है ना।
हम्म।
तो इस प्रोग्रामिंग को आप कैसे तोड़ें और कैसे आप डिज़ायर्ड रिजल्ट्स क्रिएट करें, यह NLP सिखाती है।
वाह, ओके।
यही मुझे सबसे पहले जब मैं कहता हूँ कि इंडिया में मैं ही लेकर आया हूँ तो 1991 में मुझे NLP के बारे में पता चला था, 91 और 93 में मैंने वर्कशॉप देनी, 94 में मैंने देनी शुरू कर दी थी, लोगों को हेल्प करना शुरू कर दिया था।
वाह सर, मतलब जैसे ये सुनने में बहुत अमेजिंग लग रहा है, क्योंकि मैं जब भी मैं law of attraction के बारे में सीखता हूँ या समझता हूँ तो मैं इसको एक और लैंग्वेज से समझता हूँ, जो, जो बोला जाता है बिलीफ सिस्टम हमारा बिल्ड होता रहता है धीरे धीरे। एक थर्ड वॉइस जो हमारे पास आ रही है, जैसे जिस घर में हम पैदा हुए, जहाँ पर हम बड़े, हमें क्या बातें मिल रही हैं, क्या कौन, क्या हमारे माइंड में फीड किया जा रहा है, क्या परसेप्शंस डाली जा रही हैं। तो I think आप, आपका कहने का मतलब है NLP उनको ब्रेक करने में मदद करता है, वो सारे बिलीफ सिस्टम को।
जी बिल्कुल। बेसिकली जो आपका बिलीफ सिस्टम है वो एक न्यूरल नेटवर्क ही है, यानी कि एक आवाज़ आई आपके कान में कि, अ, पैसा बड़ा ख़राब है और उस दिन आप 5 साल के थे मान लेते हैं, और दादी ने अपनी पड़ोसन को बोल दिया और आप उनकी गोद के आसपास खेल रहे थे, उनके पास खेल रहे थे, गोद में बैठे थे नानी की, और नानी के मुंह से निकल गया देखो पैसा बड़ा ख़राब है, जब से पड़ोसी के घर आया उसके बच्चे बिगड़ गए।
हम्म। अच्छा। हम्म। <laughs> हम्म, हम्म। हम्म।
तो आपके माइंड ने उस टाइम उसको कोई लॉजिक नहीं लगाया और इसको ले लिया। अब आप बड़े हुए, आपने एक मूवी देख ली जिसमें बड़ी मेहनत से बलराज साहनी कर रहे हैं, लेकिन वो पैसा उसके पास नहीं आ रहा, मदर इंडिया देख ली या कोई ऐसी मूवी देख ली।
हम्म। हम्म।
फिर आपने दो चार लोगों से कांटेक्ट किया, जब आप बड़े हो रहे थे तो फिर किसी ने कह दिया आपके घर में कोई फंक्शन था, मेहमान आए हुए थे, यार पैसा तो बड़ा ख़राब चीज़ है।
हम्म।
अब आपने 4 बार इसको सुन लिया तो आपके न्यूरॉन ने एक नेटवर्क बना लिया पूरा और उसने एक कमांड अपने लिए तैयार कर ली कि पैसा ख़राब है।
हम्म।
अब जीवन भर आप कॉन्शियस माइंड से दुनिया की ज़रूरतों से तो आप अ, पैसे के लिए काम कर रहे हैं क्योंकि आपको बच्चों की फ़ीस देनी है, अपनी लाइफ को बेहतर करना है, लेकिन जो डीप डाउन आपको कोई पकड़े बैठा है वो वो न्यूरॉन पकड़े बैठा है जिसने ये फाइनल कर लिया बगैर किसी लॉजिक के, क्योंकि उसके पास लॉजिक नहीं था।
हम्म। हम्म।
हम्म।
उसने जो कि लॉजिक नहीं लगाया, कोई एनालिसिस नहीं की और उसने उसको पकड़ के बैठ गया कि पैसा खराब चीज़। जब भी आप पैसे के लिए काम करेंगे और आप एक समय पर जाएंगे कि अब ये ब्रेक होने वाला है और सडनली अगर आपका वो बिलीफ स्ट्रांग हो गया तो वो आपको नीचे ले आएगा।
हम्म।
ऐसे बहुत सारे लोग आप देखेंगे लाइफ में जिनके पास अपॉर्चुनिटी है, वो करियर के पीक पर जाते हैं, बिजनेस के पीक पर जाते हैं, पैसे के पीक पर जाते हैं और पीक पर जाकर गलती करते हैं, जीरो पर आ जाते हैं। इसे सिसिफस कॉम्प्लेक्स कहते हैं।
ओके।
90% लोग अपनी जीवन में इसलिए फ्रस्ट्रेटेड हैं कि वो इस सिसिफस कॉम्प्लेक्स को न तो उसी ने किसी ने पढ़ाया उसको और ना ही वो ब्रेक करना जानते हैं और वो इस कॉम्प्लेक्स में फंसे पड़े।
हम्म, या।
और मैं उनसे कहता हूँ कि बचपन में जाओ और बचपन की किसी मेमोरी के साथ जुड़ो जहाँ आपकी सेल्फ इमेज को, आपके बिलीफ को, आपकी आइडेंटिटी को बर्बाद किया गया है। और ज़रूरी नहीं है कि उनकी इंटेंशन गलत रही हो।
हम्म, हम्म।
जब आपकी टीचर, आप दो और दो गलती से अगर मैंने पाँच लिख दिया तो ये मेरे बिहेवियर की और उस समय की प्रॉब्लम थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन मेरी टीचर ने अगर कह दिया यू आर स्टूपिड और दो बार और मुझे बोल दिया तो तीन बार काफ़ी है बचपन में, मैं I am stupid. Now I will not be stupid only in mathematics but I will be showing my stupidity in every field of life now, because वो कर, क्रिएट कर लिया।
life.
ये जो नेटवर्क है इसे हम मेमोरी परसेप्शन, इसी को हम सबकॉन्शियस की इम्प्रिंटिंग कहते हैं।
हम्म। ओह! Okay, okay. जो जहाँ जहाँ पर बात करते हैं कि सबकॉन्शियस को कैसे रिप्रोग्राम कर रहे हैं, वो तभी ज़रूरत पड़ती है जब इस तरह का गलत पेंटिंग।
दो ही तो प्रोग्रामिंग है। अगर आपकी सबकॉन्शियस की प्रोग्रामिंग है तो दो ही तो काम करने हैं।
हम्म।
जो आप, जो मैंने किए, जब मुझे डॉक्टर्स ने कहा कि तुम खड़े नहीं हो पाओगे क्योंकि तुम्हें रूमेटॉइड अर्थराइटिस हो गया और ये माइंड से है, क्योंकि आपको तो स्टेरॉइड खाने जीवन भर, मेरे सारे बालें उड़ गए और पैचिस में उड़ा करते थे, ऐसे निकला करते थे, और डॉक्टर ने कहा था कि ये तो कभी बचेंगे ही नहीं, सेल्स खत्म हो गई, और आज ये at the age of 64 ये नेचुरल है, ठीक है ना।
हम्म। हाँ। <laughs>
जब मुझे कहा
तो पहले तो सर मैं कॉम्प्लीमेंट देना चाहूँगा, आप 64 के बिल्कुल नहीं लगते हो। <laughs> सो गुड सर।
<laughs> याद रखिएगा ये भी सबकॉन्शियस में ही है, ठीक है ना।
अमेजिंग।
तो जब जब आपके पास इस तरह के कोई भी मैसेज आते हैं कि भाई आप ठीक नहीं हो सकते, आप ये बीमारी है, उस समय याद रखिएगा आपका जो बिलीफ सिस्टम है उसे तोड़ने वाला कोई चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब आप सबकॉन्शियस की प्रोग्रामिंग की बात करते हैं तो मैं सब लोगों से कह रहा हूँ, मेरे अपने दर्शक दर्शकों से, आपके दर्शकों से, कि आपको जीवन में बहुत कुछ नहीं करना। आपके पास जितने नेगेटिव बिलीफ पड़े हैं, नेगेटिव परसेप्शन पड़े हैं, नेगेटिव मेमोरी पड़ी है, नेगेटिव पेनफुल ब्रेकअप्स पड़े हैं, एब्यूज पड़ी है, गिल्ट पड़ी है, अपराध बोध पड़ा है, उन्हें तो आप इरेज कर लें NLP Technique से जो मैं कराता हूँ, और उनकी जगह अब आप बढ़िया चीज़ों को इम्प्लांट कर दें कि आपके जीवन में लंबी उम्र हो, आपके बढ़िया से रिश्ते हों, जीवन में आपके खूबसूरत लोग लाइफ में आए, पैसा आपके पास आए और आप देश विदेश में घूमें, और इतना ही तो करना है।
हम्म। <laughs> Correct, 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 correct. Amazing sir. तो इसको सर आप अ, law of attraction का जो कॉन्सेप्ट है, आप उसको कैसे देखते हैं और इन दोनों चीजों को कैसे कनेक्ट करते हैं, NLP को और law of attraction को?
देखिए, जब मैंने law of attraction की बात आप करते हैं तो मैं इसमें बहुत एक्साइटेड हो जाता हूँ, क्योंकि मैंने उस इवेंट को भी तो अट्रैक्ट किया था ना, जहाँ से मुझे सारी बीमारियों से पीछा छूटा।
हम्म।
law of attraction को यूज़ करके अमित जी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 93 में मैं बीमार था, डिप्रेशन का शिकार था, और 92 में मुझे ये NLP के बारे में पता, 91 92 में मैंने इसको हील किया। कैन you believe कि विद इन 3 ईयर्स मैंने बगैर पैसे के मैं अपने एक मित्र से मिला जो 18 साल बाद मुझे मिला कहीं।
हम्म।
मैं और आपस में हमने शक्ल पहचानी, नाम भूल चुके थे क्योंकि नाम भूल जाते हैं, और हम हंसे।
हाँ।
फिर मैंने कहा यार साथ बीएससी किया करते थे। एंड कैन you believe कि law of attraction से मैं हमेशा एक चीज़ चाहता था कि मैं यूनिवर्स में सोसाइटी के लिए कुछ करूं। And then without any money, without any experience, without any knowledge, we two founded, we हम दोनों ने एक स्कूल को फाउंड किया जहां अब I mean दो हज़ार ढाई हज़ार बच्चे पढ़ते हैं और क्वालिटी एजुकेशन वहां से ले रहे हैं।
hmm. बहुत सही।
एंड रिमेंबर, जैसे ही हमने उसकी प्लान करी, कोई तो हमें बस वाला मिलता चला गया, कोई हमारे लिए आई मीन पैसा देने वाला मिल गया। अब सवाल उठता है कि इसके बारे में आप क्या कहेंगे? मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा।
हम्म, प्लीज।
अगर आप law of attraction के लिए सब लोग तैयार हैं तो सबसे पहली चीज़ समझने की कोशिश करिएगा कि आप जब आप किसी चीज़ को अट्रैक्ट कर रहे हैं तो किससे कर रहे हैं? तो हम कहते हैं यूनिवर्स से कर रहे हैं।
करेक्ट। हम्म।
जब मैंने इस यूनिवर्स को पढ़ना शुरू किया तो मेरी लाइफ में एक वर्ड आया जिसका नाम था monistic theory, M O N I S T I C, monistic theory.
Monistic theory, okay. Hmm.
मैंने इसके बारे में पढ़ना शुरू किया कि मोनिस्टिक थ्योरी क्या है, तो उन्होंने बताया कि one in all and all in one.
Hmm, okay.
ये एक सिद्धांत चलता है कि हर चीज में एक पदार्थ अवेलेबल है और उस एक पदार्थ में सब कुछ।
सब कुछ।
और फिर मैंने पढ़ा जैसे ही आई मीन अपनी भारतीय संस्कृति के वेदांत को, तो पाया कि वो तो अद्वैत सिद्धांत है।
हम्म,
और वहां से मुझे पता चला कि यूनिवर्स की जो एनर्जी है, ऊर्जा जिसे हम गॉड का नाम देते हैं, यूनिवर्सल इंटेलिजेंस कहते हैं, मैंने उसके गुणों को पढ़ना शुरू किया और मुझे पता चला कि हम हमारे इस समय जब हम बात कर रहे हैं, हर चीज़ के अंदर एक पदार्थ है जो इनविजिबल है।
हम्म। बहुत। हम्म।
इसे law of attraction के पहले चैप्टर में ईथर का नाम दिया गया, लेकिन उसके परे की चीज़ है।
हम्म।
उन्होंने कहा है कि ये बेसिकली यह सबस्टेंस, इसकी अपनी एक प्रोग्रामिंग है। आम का पेड़ आम की तरह बिहेव करेगा, आम का बीज, उसके कहीं पेड़ नहीं था उस बीज में, एक छोटे से दाने में आपका वट वृक्ष निकल आता है पूरा का पूरा, बड़ का पेड़ निकल आता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
बीज कितना है, सरसों के दाने जितना, उसके अंदर कहाँ थी वो सब चीज़ें।
सर। <laughs> हम्म।
याद रखिएगा वो सब यूनिवर्स उसे दे रहा है, क्योंकि ये जो मिरेकल सबस्टेंस इसको कहा गया है, गॉड कहा गया है, यूनिवर्सल डायनामिक इंटेलिजेंस कही गई है, इसके अंदर सारी प्रोग्रामिंग है।
हम्म।
दूसरी बात, जैसे ही मैंने सांख्य दर्शन पढ़ा तो मुझे law of attraction का रियल मीनिंग वहां से पता चला।
ओके।
यद्यपि बहुत सारी किताबें बाद में आई, तो हम इंडियंस को एक चीज़ है कि हम दूसरी किताबों को हम बहुत लाइक करते हैं, न करनी भी चाहिए, हमें किसी को डिस्काउंट नहीं करना।
हम्म। हम्म।
पर जैसे ही मैंने सांख्य दर्शन को पढ़ा, उसमें लिखा था कि प्रकृति यानी कि ये जो यूनिवर्सल इंटेलिजेंस है, ये किसी भी, ये हर चीज़ का रॉ मटेरियल है, ये सब चीज़ें यहीं से आई और यहीं पर मिल जाएंगी एक दिन।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन कमाल की बात यह है कि ये हर चीज़ का रॉ रॉ मटेरियल ज़रूर है, पर ये खुद तैयार नहीं कर सकते, यानी कि ये माइक खुद तैयार नहीं हुआ, इसे किसी क्रिएटर की आवश्यकता पड़ी।
करेक्ट। बिल्कुल।
इस क्रिएटर को सांख्य दर्शन में पुरुष कहा गया है। पुरुष का मतलब जेंडर नहीं है, those who create, जिनके अंदर एक जज्बा है कुछ क्रिएट करने का, चाहे वो इवेंट को क्रिएट करें, चाहे वो सिचुएशन को क्रिएट करें, चाहे वो किसी प्रोडक्ट को क्रिएट करें, कि चाहे वो एक बिलीफ सिस्टम को क्रिएट करें।
Okay, okay.
याद रखिएगा ये प्रकृति, यानी कि प्रकृति का मतलब है कृति से पहले, यानी कि ये एनर्जी हमेशा उसके साथ खड़ी होती है।
हम्म।
तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन बहुत आसान है, बशर्ते कि आप एक पुरुष का रोल निभाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
पुरुष का मतलब यहाँ जेंडर नहीं, क्रिएटर का मतलब है।
क्रिएटर।
You create a belief, you create an identity, you create a purpose, you create a magic, and immediately जो प्रकृति है वो एकदम से कृति में बदलने के लिए तैयार हो जाती है और आपको उन लोगों से मिला देती है, उन सिचुएशन से मिला देती है, उन अवसरों से मिला देती है, उन देशों में आप चले जाते हो पता नहीं बगैर किसी कारण कि जहां पर आपका इंतजार हो रहा है।
hmm. hmm. हम्म। हम्म, वाह! ये तो सुनने में इतना लग रहा है, <laughs> मेस्मराइजिंग लग रहा है, क्योंकि कई बार एक्चुअली में ऐसा होता है कि जैसे हमने भी law of attraction के बारे में जानना शुरू किया, वो सारे फॉरेन ऑथर की किताबें पढ़ी, बट जिन किताबों के बारे में आपने बताया, जिन ग्रंथों के बारे में आप जो बात कर रहे हैं, ये शायद हमने उतने उतने फोकस होकर हमने नहीं पढ़ा। I am sure आज सभी लोगों के लिए बहुत नॉलेजेबल भी होगा जानना कि अगर हमें इसका ओरिजिन इंडियन ओरिजिन से समझना है तो वो कैसे समझा जा सकता है। जैसे I think आप हम पहले बात भी कर रहे थे कि law of attraction का जो बिगिनिंग है वो उन किताबों में दिया गया है। Law of attraction और manifestation के जो प्रोसेसेस है, इस पर आप और रोशनी डालना चाहेंगे कि आप बताइए प्लीज।
हाँ बिल्कुल, मैं पिछले करीब दो सालों से, तीन सालों से जब मैंने पूरा इसको स्टडी किया, और मैं आपको फैक्ट बता रहा हूँ, दिल खोल के बता रहा हूँ, और मैं किसी की बुराई भी नहीं कर रहा हूँ, मैंने आज तक वो किताब नहीं पढ़ी जिसका सब जिक्र करते हैं।
हम्म। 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 अच्छा। <laughs>
ये मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ। मैंने सिर्फ और सिर्फ इंडियन कॉन्टेक्स्ट को समझा है, और क्यों आखिर हम मेरे घर में हल की पूजा होती है, लाठी की पूजा होती थी, क्यों आपके घर में अनाज की पूजा होती थी जब अनाज उठ के आता था, क्यों एक शेफ जो एक फाइव स्टार होटल का है, मैंने उसको डायरेक्टली देखा है कि कैसे वो पूजा करता है खाने की।
वाह। हम्म। बिल्कुल।
मैंने अपने घर में देखा है कि जब बारात आती थी तो एक भंडारे में खाने की पूजा होती थी।
हम्म।
जब मैंने इस कॉन्सेप्ट को समझा तो पाया कि हम वस्तुओं के साथ अपना आई मीन कम्युनिकेशन करते हैं। जब हमारे I mean defence minister Rajnath Singh ji गए और उन्होंने वहाँ ओम लिखा और उस प्लेन की, राफेल की उन्होंने पूजा की।
हम्म।
याद रखिएगा, आपका हर कम्युनिकेशन कहीं ना कहीं जा रहा है।
हम्म।
अगर आप क्वांटम फिजिक्स को भी समझ ले, जो मॉडर्न साइंस आई जिस पे 2022 में नोबेल प्राइज भी मिला है, वो भी तो ये कह रहे हैं कि मैं एक आदमी हूँ, ये एक मटेरियल है, मटेरियल के परे एक मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल के परे एटम है और एटम के परे इलेक्ट्रॉन है, और इलेक्ट्रॉन याद रखिएगा सिर्फ एक एनर्जी है। मैं एक पुरुष हूँ, पुरुष का मतलब है मैं मॉलिक्यूल हूँ, मॉलिक्यूल का मतलब मैं टिश्यू हूँ, टिश्यू का मतलब सेल हूँ, और सेल के परे एटम हूँ, और एटम के परे वही इलेक्ट्रॉन यानी एनर्जी हूँ, यानी कि हम एक लेवल पर एक ही हैं।
ओके। <laughs> हम्म। एनर्जी, एनर्जी। ओ।
तो अगर आप इसको समझना चाहते हैं, जब मैं दो साल ढाई साल से मैंने एक कोर्स को लॉन्च किया और मैंने किताब दी जो यूजुअली फ्री में दे रहा हूँ, करीब करीब एक लाख से ज़्यादा लोगों ने उस किताब को डाउनलोड किया है और तीन लैंग्वेज में।
हम्म।
उसका नाम था चमत्कार के चमत्कार के देवता को कैसे जागृत करें, how to awaken the god of miracles, यानी कि आप अपने जीवन में मिरेकल्स को कैसे लाएं।
वाह। ओके, ग्रेट।
तो मोनिस्टिक थ्योरी की मैं बात कर रहा था, उन्होंने कहा कि ये सारी की सारी थ्योरी हम 200 साल से अप्लाई कर रहे हैं, पिछले 50 सालों से ये पॉपुलर हुई है, लेकिन ये 3000 साल पुरानी इंडियन टेक्निक है, समझ गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसमें सबसे पहली चीज़ ये होता है कि आप अगर किसी चीज़ को अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो पहली तो बात है law of attraction एक सुई की तरह नहीं है कि किसी को भी चुभाएंगे तो वो क्वालिफाई नहीं करना है, वो खून निकलेगा ही निकलेगा।
हम्म। ओके। हम्म।
लेकिन याद रखिएगा ये चीज़ समझनी है सबसे पहले, law of attraction को ये नहीं कि ये एक आई मीन आग की तरह नहीं है कि जो भी इसके ऊपर हाथ रखेगा वो जलेगा, इसके लिए आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा।
हम्म, हम्म। ओके।
तो सबसे पहली चीज है, अगर आप इसके लिए क्वालिफाई करना चाहते हैं तो पहले आप अपनी पात्रता बढ़ाएं।
मतलब एक मैं थोड़ा इंटरप्ट कर रहा हूँ, क्वालिफाई का मतलब है कि ये आपके लिए काम तभी करेगा अगर आप क्वालिफाई करोगे तो।
यस, अगर आप पहले से मिजरेबल थॉट के लिए पड़े हैं, आपके हार्ट में अगर गिल्ट चार, अगर आपके पास चार बड़ी अगर आपके पास संवेदनाएं नेगेटिव पड़ी हैं आपके हार्ट में, तो वो वेगस नर्व से आपके फोकस को बनने ही नहीं देगी।
वाओ, ओके। हम्म।
और हार्ट सेंटर को हमने नेग्लेक्ट कर दिया, जबकि इंडिया में माइंड से पहले हार्ट की बात होती है, हृदय की बात होती है, हृदय की संवेदना थी, माँ का प्यार जो हृदय से आता है, ठीक है ना, माँ बाप का दोनों का प्यार हृदय से आता है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म।
लेकिन आज हम वेस्टर्न वर्ल्ड में माइंड से जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमने तो पहले ही गड़बड़ कर ली, क्योंकि हमें ये चाहिए कि अगर किताब में इंग्लिश लिखा हुआ और कोई नाम वहां पर ऐसा है जो बाहर का है, तो ऐसा लगता है कि यही सब कुछ जानता है, ये ज्यादा जानता है।
हम्म। ये चीज ये ज्यादा जानता है। <laughs> Correct, correct, एग्री।
With due respect to everybody, I am not a, ऐसा नहीं कि मैं किसी को डिस्काउंट कर रहा साहब, बट याद रखिएगा अगर आपके हृदय में, आपके हार्ट में अपराध बोध है, अगर आप हार्ट में किसी भी गिल्ट को लिए घूम रहे हैं, तो ये आपकी वेगस नर्व को मार रही है।
हम्म।
ये वेगस नर्व आपके हार्ट से आपकी हाइपोथैलेमस और आपके हार्ट से आपके गट बैक्टीरिया तक जाती है, जहां से आपकी गट I mean instinct आती है, वो तो मर चुकी है। अगर आपके पास एक नंबर है गिल्ट, दूसरा है रिवेंज, आपके पास गुस्सा भरा पड़ा है कि मैं उससे बदला लूंगा, और ये अब आप कभी भी law of attraction को अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि आप एंटी यूनिवर्सल हो गए।
ओके। हम्म।
यूनिवर्स में कभी बदला नहीं है। आपने किसी पेड़ को पत्थर मारा, अगली बार उसने आपको नहीं चेक किया कि आप मेरा फल नहीं खा सकते या तुम्हारे लिए मेरा आम कड़वा होगा, नहीं।
हम्म।
लेकिन ये आदमी के साथ है। तीसरा है, आपके पास कोई वहां पर जेलसी नहीं होनी चाहिए, ईर्ष्या नहीं होनी चाहिए, आपके पास वहां पर कोई भी एब्यूज नहीं होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
या तो आप गुजरे हो या आपके मन में कहीं है, चाहे वो फिजिकल है चाहे वो इमोशनल है, क्योंकि ये चारों के चारों संवेदनाएं आपके बाकी चार चीजों को मार देती है, जो law of attraction की बाकी चार आई मीन आपको वाइब्रेशन बनाने वाली संवेदनाएं हैं।
ओके। ओके।
तो अगर आप law of attraction को समझते हैं तो सबसे पहले आप अपनी पात्रता बढ़ाइए।
हम्म।
भाई जितना बड़ा आपका घड़ा होगा उतना ही बड़ा आपके पास पानी आएगा।
बिल्कुल।
एक गिलास में जितना आई मीन स्पेस है उतना ही तो पानी आएगा।
बिल्कुल।
कई बार अगर मेरे पास जगह ही नहीं है तो अगर आपको कभी भी लॉ law of attraction समझना तो पहला रूल क्लियर कर लीजिएगा। वो रूल ये है कि आपको लॉ ऑफ एम्प्टीनेस को लागू करना होगा।
हम्म।
लॉ ऑफ एम्प्टीनेस का मतलब है कि अपने हृदय से बेकार की मिजरेबल कंडीशंस को निकाल दीजिएगा। किसी को गाली देने को मन कर रहा है, किसी को आप हेट कमेंट करते हैं, किसी के प्रति आप गलत सोचते हैं, खुद के प्रति आपका प्यार नहीं है। जब आपके एक गिला एक एक बाल्टी पानी में Amit one drop of urine बर्बाद करने के लिए काफ़ी रहती है ना, बस यही इस नेगेटिविटी का सबसे बड़ा काम है।
बिल्कुल। वाओ! वाओ! हम्म।
अगर आपके पास ये सारी चीज़ें हैं तो फिर आपके लिए law of attraction काम नहीं करेगा। फिर चार चीज़ें कौन सी चाहिए उनको भी मैं बता सकता हूँ।
हम्म। बिल्कुल, प्लीज़ बताइए।
पहली चीज़ है कि आप सबसे पहले फॉरगिवनेस, आप फॉरगिव करें अपने आप को।
ओके। हम्म।
मेरे एक मेंटोर कहा करते थे कि आदमी मैच्योर उस दिन होता है जिस दिन वो अपने परिवार को फॉरगिव करता है, भले ही वो कॉन्शियसली कहता रहे, ठीक है ना।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
वहाँ पर उसकी कहीं ना कहीं नाराजगी होती है कि it should have been like this, my father could have done this thing, my mother could have done this thing, my wife could have done this thing.
hmm. okay. hmm.
तो उन्होंने कहा कि फॉरगिव दूसरों को नहीं, पहले तो अपने आप को ही कर लो। दूसरा है, जब आप फॉरगिवनेस को करते हैं तो पहली बार आपका हार्ट रिलीज करता है कुछ इमोशंस को।
हम्म।
दूसरा है फिर आप कंपैशन एंड लव, फिर अब आप थोड़ा सा उसकी जगह भरिए प्यार को, कंपैशन को, स्नेह को, करुणा को।
प्यार। हम्म। हम्म। हम्म।
जब आप करुणा को भरते हैं तो आप पहली बार यूनिवर्सल इंसान कहलाने के हकदार होते हैं, क्योंकि यूनिवर्स में आपको ये सब यही गुण मिलेंगे।
हम्म।
और तीसरी चीज़ है फिर अबंडेंस देखना शुरू करें।
हम्म।
अबंडेंस का मतलब है कि जो अधिकता है, इस यूनिवर्स में दोनों ही चीज़ आपको अधिकता में मिलेंगी।
हम्म।
बीमारी भी अधिकता में तो सेहत भी अधिकता में, पैसा भी अधिकता में तो गरीबी भी अधिकता में।
सिर्फ बिल्कुल। हम्म।
टूटते हुए रिश्ते भी अधिकता में आप देख रहे हो, दस में से आठ रिश्ते नहीं चल रहे, वहीं पर आपके पास रिश्तों की भी अधिकता है।
हम्म। हम्म।
लोग दुखी भी एक तरफ हैं तो आप सुखी भी आप देख सकते हैं, अमीरी है तो गरीबी भी है, ये तो आपके ऊपर है। तो अबंडेंस को देखना शुरू करें, वो भी पॉजिटिव अबंडेंस। और चौथी चीज़ है कि आप ग्रेटिट्यूड को महसूस करें,
वाह, वेरी गुड। हम्म।
तब आपकी पात्रता बनती है law of attraction के लिए,
ओके, तो पात्रता करने के लिए चार चीज करेंगे तो वो जो हमारा घड़ा है वो बढ़ेगा और हम एलिजिबल होंगे कि law of attraction हमारी जिंदगी में काम करेगा।
काम करेगा।
This is amazing. तो बहुत आपने बहुत ही प्यार से और बहुत बारीक डिटेल से समझा दिया, क्योंकि अक्सर लोगों का यही सवाल है, मुझे लगता है कि 90% से ज़्यादा लोग जो, जो प्रोसेसेस करते हैं कि मैंने ये किया, मैंने ये किया, लेकिन मेरी ज़िंदगी में law of attraction काम नहीं कर रहा। I think ये जब ये चार चीज़ें अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट कर लेंगे तो बहुत आसान हो जाएगा उनके लिए, वो एलिजिबल हो जाएंगे कि अब, अब करो तुम, now it will work for you.
एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा आपके दर्शकों को, जो बहुत बड़ी गलती करते हैं।
हम्म।
ये मेरे मेंटोर ने मेरा कान पकड़ लिया था उस टाइम कि तुम क्या कर रहे हो, जीवन में कभी मांगना नहीं है यूनिवर्स से, आपको भिखारी नहीं बनना, सीकर बनना है।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
सीकर का मतलब है जिज्ञासु बनना है, आपको अपनी जिज्ञासा रखनी है।
हम्म। हम्म, हम्म।
अगर आप अपने, आपके फादर मेले में जा रहे हैं तो आपको मांगना नहीं उनसे कि मेरी आप मेरे लिए खिलौना लाइएगा, आप अपनी जिज्ञासा रखिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन इस जिज्ञासा के सिर्फ दो ही गुण हैं, अगर इन दो गुणों को आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो वो यूनिवर्सल फादर आपकी बात सुनेगा।
हम्म।
उन दो गुणों को जब मैंने पकड़ा तो I was shocked कि हार्ट मैथ इंस्टीट्यूट है कैलिफोर्निया में, उन्होंने उन दोनों चीज़ों को पकड़ा कि law of attraction में दो चीज़ लोग क्या नहीं कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
2013 के आसपास की शायद बात है, या 14 या 12 की, एक there is a neuro science का एक इंस्टीट्यूट है कैलिफोर्निया में, उसका नाम है हार्ट मैथ इंस्टीट्यूट। हार्ट और मैथमेटिक्स वाला मैथ, तो नाम इस तरह से हार्ट मैथ बहुत पॉपुलर है वो।
ओके। ओके। ओके।
वहाँ पर सबसे ज़्यादा subconscious law of attraction, intention, healing, इसके ऊपर, या एनर्जी या वाइब्रेशन या फ्रिक्वेंसी, हर फ्रिक्वेंसी में कितनी इंफॉर्मेशन होती है, वो इंफॉर्मेशन कैसे जाती है, इन चीज़ों के ऊपर काम होता है।
hmm. हम्म। ओके। हम्म।
वहाँ पर इवन टेलीकिनेसिस भी होती है कि कैसे हम किसी भी चीज़ से बात कर लेते हैं।
ओके। हम्म।
तो उन्होंने वहाँ पर एक डॉक्टर हैं, उनका नाम है ग्लेन रीन।
ओके।
तो ग्लेन रीन ने एक एक्सपेरिमेंट किया, वो बहुत ही मैजिकल एक्सपेरिमेंट है, मुझे बहुत अच्छा लगा। और मैं कंटेंट पढ़ रहा था डॉक्टर जो डिस्पेंजा के, उन, उन किताबों में ये था।
हम्म।
उन्होंने कहा कि उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया कि उन्होंने दस हीलर को लिया जो ट्रेंड थे किसी भी इमोशन को क्रिएट करने के लिए।
हम्म।
तो उन हीलर्स को उन्होंने लिया कि उन्होंने से कहा कि, और उनके एक गिलास पानी में, और वो पानी भी नॉन आयोनाइज्ड था, यानी कि उसमें करंट नहीं था, और उसमें ह्यूमन डीएनए को डाला गया।
हम्म, ओके।
एक बहुत ही साइंटिफिक रिसर्च थी ह्यूमन डीएनए बेसिकली हर एक थॉट के साथ घूम जाता है, आइदर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, जो एपिजेनेटिक्स में ब्रूस लिप्टन ने बताया है कि हर एक थॉट से हमारा डीएनए घूम जाता है, जिससे हमारी बीमारियां या सेहत आती है और हमारी जीन आई मीन ट्रांसफॉर्म हो जाती है।
ओके। हम्म। Anti clockwise. हम्म, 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 हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि आपके हाथ, और उनके हाथ में दे दिया वो गिलास, उन्होंने कहा कि इसको पकड़ें और अगले 180 सेकंड के लिए आप एक, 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 एक गेम खेलेंगे कि आप पॉजिटिव फीलिंग्स को आप एंजॉय करेंगे, और वो फीलिंग होगी ग्रेटिट्यूड की, वो फीलिंग होगी लव की, वो फीलिंग होगी एम्पावरमेंट की, ऑप्टिमिज्म की, ग्रोथ की, गोल अचीवमेंट की, यानी कि एक जो एक लॉ ऑफ अट्रैक्शन या मोटिवेशन के लिए ज़रूरी है।
हम्म। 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 हम्म।
बस उन्होंने इतना ही करना था।
ओके।
वो ट्रेंड थे 10 के 10 हीलर, उन्होंने हाथ में लिया और उन्होंने कहा कि इस पानी को देखते रहें, इसमें ह्यूमन डीएनए जो आपको दिखाई नहीं देगा।
हम्म, हम्म।
अब उन्होंने इस काम को किया तो 180 सेकंड के बाद उनका सब पानी फिर लैब में भेजा गया चेक करने के लिए, कुछ घंटे दिन लगे होंगे, तो पाया गया कि वो डीएनए में कोई बदलाव नहीं था, क्योंकि डीएनए एक सीडी की तरह होता है, जो गांव की सीडी होती है ना, स्ट्रैंड्स होते हैं उसमें, ठीक है ना।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म, हाँ।
उन्होंने कहा कि अब इस एक्सपेरिमेंट को हम दोबारा करेंगे, तो फिर उनको बुलाया गया, उनसे कहा कि आपको 180 सेकंड के लिए फिर यही पानी अपने हाथ में रखना है और ये इमोशन दोबारा क्रिएट करनी है। और जब ये इमोशन आपकी पीक पर जाएं, यानी कि आपके अंदर खूब प्यार, खूब कंपैशन, खूब पैशन, खूब आई मीन डिसीजन मेकिंग और मोटिवेशन आ जाए, उस समय आप एक इंटेंशन क्रिएट करेंगे कि आपका डीएनए आइदर लेफ्ट साइड में और राइट साइड में क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घूमना चाहिए।
ओके। हम्म। अच्छा। ओके।
उन्होंने ऐसा ही किया, पानी को चेक किया गया और पाया कि हर एक व्यक्ति का डीएनए जो उनके गिलास में था वो 35% डिग्री तक घूम चुका था।
वाओ!
उन्होंने अब तीसरी बार किया, उन्होंने कहा कि अब एक काम करेंगे कि इस बार आप कोई इमोशन क्रिएट नहीं करेंगे, सिर्फ आप अफर्मेशन करेंगे। यहाँ पर कुछ लोग मुझसे नाराज हो जाएंगे थोड़ा सा, बताऊंगा फिर भी, फायदे के लिए बताना होना चाहिए।
हम्म। हम्म, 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 प्लीज। जी।
उन्होंने कहा कि अब आप कोई इमोशन क्रिएट नहीं करेंगे, you will remain neutral, indifferent, ठीक है ना, आपके कंधे भी ढीले रहेंगे और अब आप कहते रहेंगे मेरा डीएनए घूम रहा है, मेरा डीएनए घूम रहा है, मेरा डीएनए, आइदर लेफ्ट और राइट, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद पाया गया कि उसमें कुछ नहीं हुआ।
कोई इश्यू नहीं आया। हम्म।
यहाँ से एक चीज़ आई है कि आपका डीएनए यानी कि आपका यूनिवर्स में जो थॉट जाएगा वो तब जाएगा जब आपकी इंटेंशन क्लियर हो और आपकी इंटेंशन के साथ एक इंटेंसिटी क्लियर हो।
वाह! हम्म।
अगर आपकी इंटेंसिटी बहुत बढ़िया, कई बार आप लोगों से कहेंगे सर आदमी तो इतना बढ़िया था, सबका भला चाहता था, मरा भूखा।
<laughs>
भैया मरा भूखा इसलिए कि इंटेंसिटी तो उसके पास थी, पर उसमें इंटेंशन नहीं रखी उसने, वो चाहता क्या है।
हम्म। हम्म।
और एक आदमी को आप ये भी कहेंगे कि सर मैंने तो बहुत सारा एफर्मेशन करा, मेरी लाइफ में कुछ नहीं आई। भाई आप सिर्फ शब्द बोलते रहे, और शब्द तो आप भूल जाते हैं।
इमोशंस, इंटेंशंस ये सब डाले नहीं। <laughs>
मैंने कहा ना कि पंद्रह साल बाद तो मैं अपने फ्रेंड का नाम भूल गया कि यार नाम क्या है तुम्हारा, क्योंकि नाम तो आवाज़ तो भूल ही जाती है, विजुअल से पहले आवाज़ जाती है, तो अफर्मेशन तो गया काम से।
हाँ। हम्म। हम्म, हम्म।
तो जब भी आप law of attraction के साथ जुड़ना चाहें तो इंटेंशन एंड इंटेंसिटी की बात करें, तब you will awaken the god of miracles.
Wow! <laughs> This is amazing sir. बहुत मतलब मैं भी बहुत चीज़ों को समझने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर, क्योंकि जितनी भी चीज़ें मैं भी अपने एक्सपीरियंस में समझा हूँ, I think ये एक अलग लेवल का थॉट मैं आज आपसे समझने की कोशिश कर रहा हूँ। और ये भी समझ रहा हूँ कि शायद जो हमारी इंटेंशन है और जो इंटेंसिटी है, जिसको हम कभी-कभी मैं बात करता हूँ तो मैं इमोशंस के बारे में बात करता हूँ कि वो आपकी एनर्जी में करते हैं, बट जिस तरीके से आपने जो समझाया ये part, I think this is amazing. ये बो-, लोगों के लिए I think इस पूरे podcast का बहुत की पॉइंट होने वाला है, क्योंकि ये लोग मिस कर रहे हैं, क्योंकि लोग एक्टिविटी कर रहे हैं ना, प्रोसेस कर रहे हैं।
मैं हमेशा ये, मैं यही कहता हूँ कि जब यार तुम किसी भी चीज़ को अट्रैक्ट तो करके देखो।
हम्म, हम्म,
मैंने बताया था ना कि जब मैं बीमार था और मैं मैं कोशिश कर रहा था कि मेरी लाइफ में कोई आना चाहिए, और सडनली एक आदमी मेरे घर पर आया, वो किसी मल्टी लेवल मार्केटिंग को दिखाने कि मेरी ज़िंदगी सुधर जाएगी, मैं बीमार हूँ, और उसने मुझे NLP के बारे में बताया और एक किताब दी।
हम्म, हम्म,
वो किताब उसके पास बाद में भी रही, उससे पहले भी थी, लेकिन दुख की बात यह है, एक मतलब मैं तो ये कह रहा हूँ कि उस किताब को मैंने सौ सवा सौ बार पढ़कर, डेढ़ सौ बार पढ़कर अपनी लाइफ को बदल दिया, और हज़ारों नहीं, अब तो करीब करीब आ, मैं कहता हूँ कि पिछले चार महीनों में ही मैं एक रिकॉर्ड बना रहा था कि कितने लोगों ने मेरे फ्री सेमिनार को सुना है, तो अट्ठावन हज़ार से ज़्यादा मेरी टीम ने बताया जो फ्री सेमिनार मैंने दिए, तो इतने लोगों ने अपनी लाइफ को बदला।
वाह।
लेकिन दुख की बात ये रही कि अभी मुझे करीब कुछ महीनों पहले किसी ने बताया कि जब मैंने पूछा कि भाई मेरठ में वो कैसे हैं, उन्होंने कहा सर उन्होंने कुछ साल पहले अपने दो बच्चों के साथ और वाइफ के साथ आत्महत्या कर ली, चार लोगों ने।
हम्म,
ये वही आदमी था जिसने एक बड़ी अपॉर्चुनिटी खो दी, क्योंकि उसके पास वही थी सब कुछ चीज़ें, लेकिन वो उस किताब का फ़ायदा नहीं उठा पाया, और जबकि उस किताब को मैंने दो दिन पढ़कर नहीं खरीद खरीद कर अपनी लाइफ को बदल लिया।
हम्म, वाह।
याद रखिएगा, आपके जीवन में हर पल अपॉर्चुनिटी है, हर पल ये मिरेकल प्रोडक्ट आपके इंतजार कर रहा है कि आप एक पुरुष बनकर सांख्य दर्शन के अनुसार इस कृति को बदल दें, प्रकृति को कृति में ढाल दें।
हम्म,
लेकिन ना तो आप उसको समझ पा रहे हैं, क्योंकि कई बार आप उसके लिए योग्य नहीं हैं, कई बार आपके लिए दूसरों के लिए आपके पास गाली गलौज भरी पड़ी होती है हमारे पास, कई बार हम हेट में रहते हैं बिना मतलब की, ठीक है ना।
हम्म,
तो हमने तो यहाँ पर गड़बड़ कर लेते हैं।
हम्म, हम्म। तो एक चीज़ सर, अ, जैसे आपने बताया कि NLP ने आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा बदलाव लाए हेल्थ में, तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि NLP का यूज़ करके हम अपनी लाइफ को, लाइफ के किस-किस एरिया में बदलाव ला सकते हैं?
पहली चीज़ है, देखिए आपके पास पांच एरिया है लाइफ के, और पांचों एरिया में अगर आपके पास बैलेंस है तो आप लाइफ जी रहे हैं।
हम्म, हम्म,
पहला है हेल्थ।
हम्म।
अगर आपके पास फिजिकल हेल्थ ओके नहीं है, आपकी बॉडी में दर्द रहता है, एनर्जी नहीं रही, कभी ये बीमारी आ रही, कभी वो बीमारी, वो फेज़ मैंने देख लिया, उसमें कभी कोई मन नहीं करता जीने का।
हम्म। हम्म।
ऐसा मन करता है यार मैं पैसे काहे को कमा रहा हूँ, ठीक है ना। तो पहला एरिया है फिजिकल हेल्थ। मैं वहाँ पर NLP ने मेरे सब कुछ आपका बदल सकता है। आप चाहे एसिडिटी के बीमार है, ये NLP यानी कि माइंड से हो रहा है, आपका सारा गट, आपकी सारी जीन, आपके सारे हार्मोन, आपके सारे माइग्रेन और इसके भी परे जितने भी ऑटो इम्यून डिजीज़ हैं, सारी की सारी आपके माइंड से चल रही है।
हम्म।
तो माइंड पर तो NLP काम करेगी। दूसरा बड़ा एरिया है आपके सोशल एंड फैमिली कनेक्शन। यहाँ पर NLP हेल्प करती है कि कैसे आप सामने वाले के माइंड को समझे, ये विजुअल आदमी है तो कैसे बात करें।
ओके। हम्म।
मेरी वाइफ अगर ऑडिटरी है तो मैं उससे ये नहीं कहूँगा दे, देखो, मैं उससे कहूँगा सुनो।
हम्म।
अगर मेरा बच्चा काइनेस्थेटिक मोड का आदमी है तो मैं उससे ये नहीं कहूँगा सुनो, ना मैं ये कहूँगा देखो, नहीं तो चिल्लेगा यही कहते रहते हो क्या देखूँ, उसे मैं कहूँगा फील करो, क्योंकि वो फीलिंग वाला आदमी है।
हम्म। हम्म। <laughs>
इस तरह से आप अपने रिश्तों को बढ़िया कर सकते हैं। तीसरी चीज़ है आपका पैसा। याद रखिएगा, all the all the wealth lies in your mind. Amit, ये तो आप जानते हैं, सारा पैसा आपके दिमाग में पड़ा है।
बिल्कुल सही। बिल्कुल।
अब उस दिमाग को कैसे अलाइन करें।
हम्म।
मैं कई बार लोगों से कहता हूँ कि जब मैं NLP करता हूँ तो मैं कहता हूँ कि law of attraction के लिए तैयार हो जाइए पैसे के लिए, और अपनी सेल्फ इमेज को बनाइए, मैं बनवाता हूँ।
हम्म।
जब आप ये सेल्फ इमेज बड़ी बनेगी, जिसके पास पैसा आ रहा है, उसे क्वालिफाई करिए, फिर उसे मैं इंटीग्रेट करता हूँ आपके माइंड में। पुरानी इमेज को हटाता हूँ, पुरानी मेमोरीज को हटाता हूँ, पुराने आपके पास एंग्जाइटी पड़ी है उसे आप NLP से हटा सकते हैं। जिसको ये मानते हैं कि एंग्जाइटी जो आज आ गई वो गोलियों से ही हटेगी, नहीं नहीं, आप दो घंटे के अंदर अपनी एंग्जाइटी से बाहर आ सकते हैं। आप अपने पेन को रिलीज़ कर सकते हैं पूरी तरह से।
वाह।
जितना भी बॉडी का पेन है वो आपका इमोशनल पेन है जो कन्वर्ट बेसिकली बॉडी में केमिकल के रूप में, because every belief has its own biology.
हम्म। हम्म।
हर एक परसेप्शन की अपनी बायोलॉजी है। चौथी चीज़ है आपकी रिलेशनशिप्स, कि कैसे आप रिलेट करते हैं चीज़ों के साथ, दुनिया के साथ, ठीक है ना, कैसे वो एम्पैथी क्रिएट करें।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
नहीं तो आज बहुत सारे लोग नार्सिज्म में जी रहे हैं, सैडिस्ट हो चुके हैं, कोई एम्पैथी नहीं रही।
हम्म।
और पांचवी चीज़ है आपकी स्पिरिचुअल जर्नी, कि कैसे आप अपने पर्पज़ को ढूंढें, पर्पज़ के साथ अपनी आइडेंटिटी को एंजॉय करें।
हम्म।
जब आप ये करते हैं तो ये NLP का ही तो काम है।
हम्म। वाह।
NLP सब्जेक्ट नहीं है, याद रखिएगा। NLP तो एक पूरी तरह से कला है, और इसमें मज़ा तब है कि जब इसकी कला को आदमी सीखे ना, बल्कि पूरी तरह से अप्लाई करे।
हम्म। हम्म, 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 हम्म। तो इसमें सर जिस जो आपने पांच एस्पेक्ट बताए हैं, क्या इन सब के लिए कोई एक-एक हम टेक्निक या टिप बता सकते हैं सो दैट उनको वो अगर कोई भी इन एरियाज को लाइफ में इम्प्रूव करना चाहता है, जैसे हेल्थ है, अगर ओवरऑल हेल्थ को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो उसे क्या करना चाहिए?
देखिए, तीन चीज़ें करनी होंगी।
हम्म।
ठीक है ना? उन तीन चीज़ों को अगर मैं यहाँ कराऊंगा तो पूरी वर्कशॉप बन जाएगी, लेकिन सब लोग नोट कर लें, तीन या चार चीज़ लिखाऊंगा।
हाँ।
अगर आपको अपनी बीमारी से पीछा छुड़ाना, चाहे वो माइग्रेन है, चाहे वो आपकी एसिडिटी है, चाहे वो आपका गट खराब हो गया, चाहे किसी को इवन इससे भी बड़ी बीमारी है, मैं उनके नाम नहीं लूँगा क्योंकि ऑटी ऑटो इम्यून है, हेयर फॉल है, सोराइसिस है, विटिलिगो है इवन, या फिर थायराइड है, रूमेटॉइड अर्थराइटिस है, ठीक है ना।
ऑटोइम्यून, हेयर फॉल सब। हम्म।
और इसके भी परे की बीमारियां हैं जो आपकी डायबिटीज़ वन है, डायबिटीज़ टू है।
हम्म।
जब भी आप इन बीमारियों से अगर ग्रसित हो रहे हैं तो पहली बात समझने की कोशिश करिएगा, आपकी बॉडी बीमार नहीं हुई, बॉडी ठीक है, बेसिकली बॉडी को तो सफ़र करना पड़ रहा है, बॉडी बीमार नहीं होना जानती।
हम्म। हम्म।
अब मेडिकल साइंस खुद कहती है कि our body doesn't know how to fall sick, हमारी बॉडी को पता ही नहीं कि बीमार कैसे पड़े, फिर कौन डाल रहा है, क्योंकि मैसेज यहाँ से आ रहा है न्यूरोपेप्टाइड के द्वारा, न्यूरोट्रांसमीटर हार्मोन के द्वारा।
हम्म।
तो इसका मतलब है माइंड को ठीक करना होगा। अगर आप किसी भी बीमारी को यू टर्न देना चाहते हैं, मेरे टाइम में तो मेरा कोई मेंटोर भी नहीं था, आज तो मैंने ऐसे ऐसे मेरे पास लोग हैं जहाँ पर मुझे एक लेडी ने लिखा है, वो आई मीन मुस्लिम लेडी है कराची से, उन्होंने कहा कि NLP करने के बाद मैं बारहवें दिन, मैंने आठ साल से सजदा नहीं किया था, मैं बेड रिडन थी, और हमारे यहाँ ये होता है कि नमाज करते हुए सजदा करना होता है, माथा लगाना होता है ग्राउंड पर, ठीक है ना, लेकिन बारहवें दिन मैंने पूरा आठ साल बाद ये काम किया है, क्योंकि ऐसा लगा कि सारा कुछ तो मेरे अंदर ही रुका हुआ था।
हम्म। वाह।
तो पहली बात यह है कि जब भी आप कोई भी बीमारी को रिप्लेस करना चाहें, आई मीन रिवर्स करना चाहें, सबसे पहली बात है कि आप अपने पास्ट को डिलीट करें अपने माइंड से।
हम्म।
अगर वहाँ कोई भी पेनफुल मेमोरी, कोई एब्यूज़, कोई ब्रेकअप या कोई फेलियर या कोई और ट्रॉमा पड़ा है तो, क्योंकि वो डीप जा चुका है बिलीफ की तरह, जो मैं इस podcast में बता रहा था।
ओके। ओ। जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती है।
वो हमेशा जब भी याद रखिएगा, जब भी हमारे माइंड के अंदर कोई भी ट्रॉमा पड़ा होता है तो इसे मेडिकल साइंस समझ लीजिएगा, तो हमारा इमीडिएटली एमिगडाला जो सेंसर है वो इमीडिएटली उसको एक थ्रेट की तरह लेता है और वो पूरी बॉडी के अंदर हाइपोथैलेमस के साथ कोर्टिसोल रिलीज करवा देता है कि हम थ्रेट में हैं, जबकि वो थ्रेट है परसीव्ड ओनली।
हम्म। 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 हाँ, सिर्फ परसीव्ड, हाँ।
भाई मेरे सामने नाग आ जाए, कोबरा आ जाए तो ये रियल है, अब तो ये कोर्टिसोल निकलना चाहिए ताकि मेरे पास पावर आ जाए।
करेक्ट। हाँ। हम्म।
लेकिन अगर कोई पेनफुल मेमोरी पड़ी है और वो डीपली पड़ी है, बीस साल पहले किसी ने मुझे अगर थप्पड़ मारा, बीस कैलेंडर बदल लिए, पर मैं वहीं खड़ा हूँ।
<laughs>
तो पहली चीज़ है कि आपको अपने पास्ट को डिलीट करना होगा।
हम्म।
पास्ट में हो सकता है कोई रिवेंज हो आपके अंदर, कोई गिल्ट हो, कोई आपके पास ईर्ष्या भरी पड़ी हो, कोई ऐसा मोमेंट भरा पड़ा हो जहां आपका जो चाइल्ड, आपका जो चाइल्ड पार्ट है वो खुशी ना हो, उसका कुछ खो गया हो, अभी तक वो वहीं का वहीं उलझा पड़ा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप लोगों के सामने बड़े हो गए, आपने पर्सनालिटी भी बढ़िया कर ली मैंने, पर मैं तो वहीं खड़ा हूँ, मैं अंदर से तो, तो वो हमेशा मेरे अंदर कोर्टिसोल निकाल रहा है और जो मेरे पॉजिटिव न्यूरोट्रांसमीटर है उनको नहीं बनने दे रहा।
हम्म।
दो में से एक ही बनता है, आइदर आपके डोपामीन, ऑक्सीटोसिन, सीरोटोनिन, एंडोर्फिन्स निकलेंगे या फिर कोर्टिसोल निकलेगा।
हम्म। हम्म।
और अगर कोर्टिसोल निकल रहा है तो ये चारों बंद हो जाएंगे, ये रूल है।
ओके।
तो हमारे न्यूरोट्रांसमीटर तो सूख गए हैं, पहली बात।
दूसरी बात है कि आप प्रेजेंट में ऐसा तो नहीं है कि आपके पास कोई ऐसी सिचुएशन चल रही है जिसमें आपको लगता है कि आप बड़े परेशान हैं और उससे पीछे नहीं छूट रहा है।
ओके।
तो यहाँ पर एक टेक्निक करा कराते हैं हम, जिसको हम आई मीन स्विस पैटर्न कहते हैं। हम कहते हैं कि भाई अपने सामने अपनी ही इमेज को देख, किसी बढ़िया सी जगह आई मीन देख और इमेजिन करे कि जो प्रॉब्लम तुझ पर चल रही है वो बहुत सारे लोगों पर चली होगी, ऐसे तो नहीं है।
हम्म, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही।
तो इमेजिन करो कि वो लोग वहाँ पर खड़े हैं, वो टाटाज हो सकते हैं, धोनीज हो सकते हैं, तेंदुलकर्स हो सकते हैं, मोदीज हो सकते हैं, गांधीज हो सकते हैं, और इमेजिन करो कि वो लोग उस आदमी को एम्पावर कर रहे हैं जो तुम ही दूसरा यू हो।
ओके। ओके।
और इमेजिन करो कि the other you is completely okay और उसको पता चल गया कि इसको कैसे हैंडल करेंगे, और अगर ये हैंडल नहीं होगी तो कैसे विजडम लेंगे भैया, इसको हमें हैंडल करना ही करना है। अगर हमारे घर में कोई ऐसी चीज़ हो जाती है जो अब इसको ठीक नहीं कर सकते तो, तो हमारे सर्किल ऑफ कंसर्न से बाहर चला गया ना अब तो, इन्फ्लुएंस से, ठीक है ना।
हम्म। बिल्कुल। नहीं, हम्म।
तो अब वहाँ पर आप विजडम लो, लेकिन शांत हो जाओ वहाँ पर, या वहाँ पर कोई एक्शन लो। और फिर मैं उसको हम कहते हैं कि अब इसको हम इंटीग्रेट करते हैं। इंटीग्रेशन की एक टेक्निक होती है जो बेसिकली गोल्डन बॉल की तरह होती है। हम कहते हैं उस इमेज को गोल्डन बॉल बना, यहाँ रख और उसको फ्लैश कर, एक सेकंड से भी हज़ारवें हिस्से में कम में, ताकि आपका लॉजिकल माइंड उसके बारे में सोचे ही नहीं और वो इम्प्लांट हो जाएगी तो आप इमीडिएट।
ओके।
तीसरी चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, जब भी आप अपनी बीमारियों को रिवर्स करना चाहें तो जो तीसरी चीज़ है कि आप अपने फ्यूचर को हमेशा ब्राइट देखें।
ओके।
जब भी आप फ्यूचर को डार्क, कई बार लोगों से मैं पूछता हूँ कि आप अपना, आपका फ्यूचर कैसा है, पैसा खो जाता है, रिश्ता टूट जाता है, कोई छोड़ के चला जाता है, तो एकदम से कहते हैं सर अनसर्टेन। खुद सोचिए कि जब आपका फ्यूचर ही अनसर्टेन है और आपके माइंड ने मान लिया कि फ्यूचर अनसर्टेन है, तो फिर वो अनसर्टेनिटी में क्यों जाएगा?
<laughs> ये रहे, करेक्ट।
वो कहेगा ठीक है तुझे बीमार करके मार ही देता हूँ।
हाँ। <laughs>
चौथी चीज़ एक और है बस, और वो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप अपनी वर्दीनेस को, अपने लायक होने की फीलिंग को कभी ना खोएं।
हम्म। हाँ।
क्योंकि जब जब आप लायक होने की फीलिंग को खो देते हैं तब तब आपका माइंड कहता है जब हम लायक ही नहीं जीने के, तो let me give you a disease जिसमें जीवन है ही नहीं।
हम्म।
इसीलिए नाइन्टी, सेवेंटी एट परसेंट से ज़्यादा लोगों को उनको वो कर्क रोग या कैंसर की बीमारी पाई गई है जिन्होंने अपनी वर्दीनेस को खो दिया था बड़े नुकसान के कारण, किसी ग्रीफ के कारण, पार्टनर के लॉस के कारण।
My God, I think ये तो आई एम श्योर ये अ, मुझे ऐसा लगता है कि पता नहीं ये, अगर ये मैं चाहूँगा कि ये जो पार्ट है ना ऑफ जो भी हमने आपने एक्सप्रेस किया, आई थिंक ये इंडिया में हर किसी के पास जाना चाहिए, सो दैट लोगों को ये समझ में आ सके कि हर चीज़ के क्रिएटर हम ही हैं। अगर हम अपनी लाइफ में किसी डिजीज़ को फेस कर रहे हैं तो वो हमने खुद क्रिएट किए, चाहे, और most of the time perception के थ्रू, परसीव, परसीवरेंस के थ्रू। लेकिन अगर हम चाहें तो उसको उसमें बदलाव लाना शुरू कर सकते हैं इन चार चीज़ों को माइंड में रख के।
चार चीज़ों से कंप्लीट चार। ये तो चार मेरे पास थी नहीं, मैंने तब कर लिया।
वाह, <laughs> बहुत बढ़िया सर, बहुत मतलब बहुत एनलाइटिंग है, बहुत बहुत कुछ समझ रहा हूँ, मैं भी सीख रहा हूँ, बहुत सही। दूसरी चीज़ सर मैं इसमें, अ, बात करूंगा मनी वाली बात की।
बहुत लोगों का कंसर्न होता है, जैसे अभी तो हमने हेल्थ के बारे में आपने बताया। अगर अपनी कोई फाइनेंशियल हेल्थ इंप्रूव करना चाहता है तो क्विक टिप NLP साइड से।
मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, क्विक बता रहा हूँ, और जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है law of attraction के लिए।
हम्म। ओके।
हमारे पार्ट ड्रीमर हमेशा तैयार रहता है ड्रीम देखने के लिए।
हाँ।
हमारे पास एक पार्ट है जो ड्रीम देखता है।
हम्म।
हर रोज़ आप ड्रीम देखते हैं कि अगले साल कार आएगी, बेटे को बच्चों को यहाँ पढ़ाएंगे, वाइफ के साथ यहाँ घूमने जाएंगे, माता जी के लिए ये करेंगे, पिताजी के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे पास ड्रीमर हमेशा जिंदा रहता है।
हम्म।
हर रोज़ आप ड्रीम को लेके चलते हैं, लेकिन ये ड्रीम थोड़े दिन बाद मरने लगता है, क्योंकि ऐसा लगने लगता है कि इसके ड्रीम पूरे नहीं हो रहे, और एक दिन ये आई मीन ड्रीम देखना बंद कर देता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कई बार लोग कहते हैं कि people usually die at the age of forty but they they are buried at the age of eighty, क्योंकि वो ड्रीम नहीं देखते उसके बाद।
हम्म। <laughs> ड्रीम नहीं देखते, करेक्ट।
तो पहली चीज़ है ड्रीम पार्ट, इसको जागृत रखें। दूसरा पार्ट है आपका डुअर पार्ट।
हम्म।
डुअर का मतलब है आपकी बॉडी, जिसमें सिक्सटी ट्रिलियन सेल्स हैं, वो कुछ भी कर देंगे। मेरा हाथ यहाँ जाना जाना, अगर मुझे कोई इस टाइम गाली गलौज करे या अटैक करे तो मेरा हाथ इमीडिएटली तैयार है।
हम्म।
तो डुअर पार्ट इज देयर.
हम्म। हम्म।
मेरे बच्चे को कोई कुछ कह दे तो मैं अपने पूरी आई मीन सारे स्टेक पर लगा दूंगा, राइट।
करेक्ट है, बिल्कुल।
तो doer part is there.
हम्म।
So doer की भी प्रॉब्लम नहीं है, ड्रीमर की भी पार्ट की प्रॉब्लम पता है कहाँ है?
हम्म। हम्म।
वो है inner critic.
Inner critic.
Inner critic, inner stopper.
Okay.
हमारे पास कुछ एक बहुत सारे नेगेटिव रेफरेंसेस पड़े होते हैं, उससे ये नहीं हुआ, मेरे से भी नहीं होगा, उसने नहीं किया, तेरे से कैसे हो जाएगा।
ओहो। हम्म, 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 हम्म।
याद रखिएगा, ये इनर क्रिटिक हमें बांधे रखता है। और ये इनर क्रिटिक क्या है? यहाँ पर तीन चीजें हैं। पहला इनर क्रिटिक वॉइस होती है, इट्स नॉट पॉसिबल.
हम्म।
कभी आप अपने घर से निकले, गाड़ी वाड़ी ना लें और एक रिक्शा वाले के पास बैठे कि यार दस मिनट की दूरी पर मॉल है, मेरी मीटिंग है, छोड़ देना, और उससे एक बात करना कि यार कब तक ये रिक्शा को खींचेगा, चल मैं एक काम करता हूँ, तो ये पैसे भी देता हूँ पाँच सौ रुपये और पंद्रह दिन की ट्रेनिंग दिलवाता हूँ, अपने घर पे आ जा, मेरे घर पे आ जाया करो एक घंटा, तो मैं दाल चावल बनाने सिखाऊंगा।
हम्म।
इसी टेब इसी रिक्शा पर तो एक महीने बाद एक आदमी को नौकरी पर रख लेगा। पता चलेगा पहला सेंटेंस क्या आएगा, ये कहाँ पॉसिबल है, ये संभव कहाँ है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो पहला वर्ड है पी, जो ह्यूमैनिटी को मारता है, P for it's not possible,
हम्म।
क्योंकि आपके पास रेफरेंसेस पड़े हैं।
हम्म।
पिताजी ने कहा ये नहीं पॉसिबल है, दादाजी ने कहा इतना कहाँ पॉसिबल है, टीचर ने कहा मैं तुमसे ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ, मेरी चालीस हज़ार की नौकरी नहीं पहुंची तो चालीस हज़ार का कैसे, चालीस लाख का कैसे ड्रीम दे।
हम्म। <laughs>
दूसरा वर्ड है ए, वो ये, उसको फिर आप मना लेते, इट्स पॉसिबल भाई, रामदेव ने कर लिया ना, सचिन तेंदुलकर ने कर लिया ना, धोनी ने कर लिया ना, मोदी ने कर लिया ना, ये तेरे लिए भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है ना। अगला वर्ड आता है या it's possible but I am not able.
Okay.
फिर आप उसकी एबिलिटी को मोटिवेशनल स्पीकर होने के नाते आप उसको motivation, yes you can do it, you can do it, it's easy, you can do it, यहां तक आप कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन याद रखिएगा तीसरी चीज है, इससे भी इंपॉर्टेंट, वो है डब्ल्यू।
हम्म।
वो कहता है ठीक है सर आप मानते हैं it's possible and I am able also but I am not worthy of it,
Worthiness जो आपने बोला था।
मैं इसके लायक नहीं हूं।
हम्म।
हम हैं इसका कहाँ लायक। याद रखिएगा it is where the 98% of the people are killing their dreams. ये है वो इनर क्रिटिक। अगर आप जीवन में किसी भी चीज को अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो ड्रीमर को ड्रीम देखने चा-, देखने दें, ये उसका काम है।
हम्म।
लेकिन याद रखिएगा बहुत सारे लोग कहते हैं कि ड्रीम देखो एक्शन लो, ये, ये फंडा ही गलत है।
हम्म।
इस फंडे को मैं कह रहा हूं ये गलत है। अगर ये इतना इजी होता तो हर आदमी के पास ड्रीम और उसके पास एक्शन लेने की, फिर वो पड़ा क्यों है? याद रखिएगा यहां से रूट नहीं गुजरता, रूट गुजरता है आपका ड्रीमर, क्रिटिक यानी कि inner stopper to the doer.
हम्म। Hmm.
Basically जो इनर क्रिटिक है वो फादर है, जो इनर स्टॉपर है वो फादर है।
हम्म।
ड्रीमर जो है वो आपका बड़ा बेटा, वो कहता है मैं एक फैक्ट्री खोलूंगा। छोटा भाई बेटा है आपका डुअर, वो कहता है हाँ मैं, मैं हार्वर्ड से पढ़ के आया हूँ भैया, तू फैक्ट्री, फैक्ट्री लगा मैं चला लूंगा, मैंने एमबीए किया। लेकिन बाप बेटा वो कहता है मैं तुझे चेक ही नहीं काटूंगा तेरा।
<laughs>
तो याद रखिएगा जब तक आप, मैं एक बात बताऊं आपको, आपका माइंड जिसको आप माइंड कहते हैं ये एक आइडिया क्रिएट करता है, इसे ब्रह्मा कहते हैं।
हम्म।
जो आपका डुअर है वो आपका शिव है, शव प्लस एनर्जी, यानी कि वो बॉडी है, वो किसी भी तांडव को करने के लिए तैयार है।
बिल्कुल।
और क्या कर सकता है आपका शरीर, मैं अभी बताता हूं। और तीसरी चीज है जो आपका क्रिटिक है, ये आपका विष्णु है। याद रखिएगा ब्रह्मा से शिव को नहीं जाएगा मैसेज, वाया विष्णु जाएगा। तो अगर आप जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं, मनी पार्ट को अच्छा करना चाहते हैं, मनी के खूब बढ़िया आप बनाएं ड्रीम, उस पर फिर दूर से देखें कि क्रिटिक ये क्या कह रहा है।
हम्म।
क्रिटिक कहेगा ये ड्रीम पूरा नहीं होगा, इसलिए जल्दी नहीं उठता, ये झूठ बोलता है, ये कल पे टालता है। उसको बोलने दें, पूरी कम से कम एक हफ्ते तक उसे बोलने दें,
हम्म। हम्म।
अपने आप को ही देखते हुए कि ये आदमी क्या बोल रहा है अंदर। और कई बार आपके फादर की आवाज आएगी, कभी टीचर की, कभी खुद की, कभी माता जी की, कभी पड़ोसी की, कभी ऐसा लगा डेमन कोई बोल रहा है, तुमसे ये नहीं होगा, इस आदमी से ये नहीं, झूठ बोलता है ये, ये कोई ड्रीमर है।
हम्म।
और जब ये खाली हो जाएगा, अब आप अपने ही अंदर तीसरे पार्ट से मिलें, और वो है डुअर।
हम्म।
और डुअर ये तय करेगा कि ये ड्रीमर ड्रीम नहीं बदलेगा आज, लेकिन जो क्रिटिक है, जो फादर के ऑब्जेक्शन है, इसे मैं हैंडल करूंगा।
हम्म। वो।
और तीसरे दिन आपका मैजिक हो जाएगा।
हम्म। वाह।
और आप क्या कर सकते हैं, मैं एक बात बताऊं, इंटेंशन और इंटेंसिटी की बात बताता हूं। 2013 ऑर्गेनॉन मैक्सिको, वहां पर एक आदमी अपने फार्म में ट्रैक्टर चला रहा है। अचानक उससे ट्रैक्टर गलती से पलट गया और वो ट्रैक्टर के नीचे फंस गया अपने फार्म में।
ओके।
ट्रैक्टर का वेट है चौदह सौ, तेरह सौ चालीस किलोग्राम, यानी कि साढ़े तेरह क्विंटल।
And now listen to me, what law of attraction can do, what your body can do. वहां पर उसकी दो बेटियां हैं, एक तेरह साल की है, एक सोलह साल की। एक का नाम हाइना है और एक का नाम हैली है। जब उन्होंने देखा कि उनका फादर एक ट्रैक्टर के नीचे है, now it was frustrating, he was crying, he was about to die. और तेरह साल की और सोलह साल की हाइना और हैली दौड़ते हुए गए और उनके अंदर उस इंटेंसिटी का जो जज्बा आया कि मेरा फादर है, उन्होंने आइडेंटिफाई किया मेरा फादर है, and now it is now और never. They lifted the tractor and the man came out of it.
Wow!
This is the power of your mind.
वाह!
सवाल यह है कि आपने रोजाना कहना शुरू कर दिया कोई मुझे मिल जाए, कोई मुझे मिल जाए, I am attracting money, I am attracting money, कभी क्या करोगे? इंटेंसिटी कहाँ है इस पैसे के लिए? जिस दिन आपकी इंटेंसिटी आ गई ना पैसे के लिए, दो घंटे के अंदर आपको वो मैसेज मिल जाएगा यूनिवर्स से कि ये है वो अपॉर्चुनिटी, दो ही घंटे के अंदर।
<laughs> वाह! क्या मैम, आप मुझे एक कहानी सुनाई ना, मेरे को मेरे रोंगटे खड़े हुए। <laughs> वाह, है ना? So good sir, so good. मतलब एक्चुअली में आई थिंक ये हमारा माइंड इतना पावरफुल है कि अगर हम इसको चाहें तो एक अपने सपोर्ट में ये हमारे लिए कुछ भी कर सकता है। और अगर आपको इसकी पावर के बारे में नहीं पता है तो आप इतना नीचे तक जा सकते हैं, कभी उठ ही नहीं सकते।
Yes, it is a very good servant but is a very very bad master.
Master.
ये तो आपने भी कहा एक बुक में शायद, it's a very bad master.
<laughs> Correct.
इसलिए अच्छा है इसे सर्वेंट बना ले।
हम्म।
लोगों से मैं ये कहता हूँ यार इन अस्सी बिलियन चला को चलाना सीख ले। एक ही बात कहते हैं मैं सब कुछ जानता हूँ। भाई तू सब कुछ जानता है तो फिर बीमार क्यों है, ये ओवरवेट क्यों है, ये बीपी वन नाइन्टी कैसे पहुंच गया?
हम्म। हम्म। हम्म।
सब कुछ जानता है, सब कुछ नहीं जानता। ये नाइन्टी, ये एटी बिलियन न्यूरॉन्स को आप बहुत आसान है चलाना।
हम्म।
कमाल की बात ये, इट्स नॉट कॉम्प्लिकेटेड। मैं लोगों से ये कह रहा हूँ इट्स नॉट कॉम्प्लिकेटेड। आपको दो तीन काम करने हैं, पास्ट को पीछे छोड़ना है, फ्यूचर को ब्राइट करना है, प्रेजेंट को हैंडल करना है।
हम्म। हम्म।
बेकार के जो ट्रिगर पड़े फोबिया वोबिया के, वो NLP से मेरे से हटवा लेना, फिर मिरेकल को अवेकन करो।
<laughs> अमेजिंग, अमेजिंग। तो इसमें एक और एस्पेक्ट के बारे में बात करते हैं, जो हमने हेल्थ बात की, मनी बात की, एक और बात करते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है लोगों का, रिलेशनशिप। हर कोई एक सही, एक सही पार्टनर को अट्रैक्ट करना चाहता है, या किसी स्पेसिफिक पर्सन को अट्रैक्ट करना चाहता है, या अपने रिलेशन अपने पार्टनर के साथ ठीक करना चाहता है, या किसी और के साथ बेहतरीन बनाना चाहता है। जिसमें मतलब मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये अगर मुझे आज तक दस लाख क्वेश्चन आए हैं, उसमें से सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन ये है रिलेशनशिप।
रिलेशनशिप,
तो मैं वहां ताकि ना लोगों को ना बिल्कुल समझ में आए कि यार अब ये शुरू कर दो तुम, तुम्हें
इसके ऊपर मैंने बहुत सारा काम किया है रिलेशनशिप के।
ओके।
ये रिलेशनशिप एक नाउन है, लेकिन रियल वर्ब है रिलेट। कैसे आप रिलेट करते हैं? ये पानी का गिलास रखा, मैं कैसे रिलेट करूँ, इसमें पैर मारूं या इसे बढ़िया तरीके से करूं?
हम्म। हम्म।
सो याद रखिएगा, जब आप, अब हम बात करते हैं कि आप किस आदमी के साथ रिलेट कैसे करें, उस रिलेशनशिप को कैसे डेवलप करें।
यहाँ पर हम एक बात ले लेते हैं, पहले शादी या जो हमारे अपोजिट जेंडर के साथ एक खूबसूरत रिश्ता जो होता है, जिससे हमें law of attraction में भी लिखा है, लॉ ऑफ सक्सेस में लिखा है कि हमेशा आप सक्सेस की तरफ जाते हैं जब आपकी एल्केमी दूसरे जेंडर के साथ बढ़िया बन जाए, केमिस्ट्री अच्छी बन जाए, तो हमेशा आप ग्रो करते हैं, नहीं तो बर्बाद हो जाते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल सही।
ठीक है ना? उन्होंने ये तय किया, पर प्रूव किया। तो कई बार ये मजाक की बात लगेगी, लेकिन मैं कई बार लोगों से पूछता हूँ, लड़कों से पूछता हूँ, राम सर मुझे मेरी शादी हो रही है, मैं कार्ड देने आऊँगा, तो मैं धीरे से कहता हूँ शादी क्या है आपके लिए इंपॉर्टेंट शादी में? तो वो हमेशा कहते हैं लड़की should be beautiful and she should be tall and educated, good looking और मॉडर्न,
हम्म। hmm. <chuckles> हम्म, करेक्ट। बट
राइट। फिर मैं पूछता हूँ कि what is the purpose of this marriage.
हम्म।
याद रखिएगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट है लड़की की खूबसूरती, उसका लंबा होना, उसका पढ़ा लिखा होना, लेकिन पर्पज क्या है इस रिश्ते का, मैं बताता हूँ।
हम्म। हम्म।
जब भी आप किसी भी रिश्ते को बेहतर करना चाहते हैं तो पहले उस रिश्ते के पर्पज को देखिएगा। मैं और आप यहाँ podcast कर रहे हैं, ठीक है ना, और मैंने आपको एक मैसेज भेजा था कि ये मैं podcast इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि मुझे Amit ने बुलाया है, मुझे ऐसा लग रहा है कि Amit जिससे मेरी कभी बात नहीं हुई है, उसने मुझे फ़ोन इसलिए नहीं किया है, बल्कि कोई आदमी है इस दुनिया में जो इस podcast की इंतजार कर रहा है और इस समय देख भी रहा है।
हम्म। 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 करेक्ट। हम्म, हम्म, हम्म।
उसके लिए शायद कोई इंपॉर्टेंट बात है जो तुम्हारे मुंह से निकलेगी या हम दोनों के मुंह से निकलेगी या मेरे मुंह से निकलेगी, ठीक है ना।
हम्म।
तो मैंने उस रिश्ते को एक पर्पस से जोड़ा।
हम्म।
मैंने ये नहीं जोड़ा कि मेरे कितने व्यू आएंगे। मैं जब भी वीडियो बनाता हूँ मैं ये नहीं देखता कितने व्यू आएंगे, मैं ये देखता हूँ कि वो उस आदमी तक पहुंच जाए जिसके लिए मुझे यूनिवर्स ने कहा था कि इस सब्जेक्ट पर बोल दो, क्योंकि somebody is guiding me, we are not, I mean, याद रखिएगा एवरीथिंग इज प्रीडेस्टिन्ड।
जिसके पहुंचा हम्म, हम्म। hmm, hmm, hmm. हम्म।
रिश्तों से पहले मैं एक बात बताता हूँ, मैं बहुत दिनों तक मेरठ में रहा हूँ और एक बार मैं बहुत परेशान था।
हम्म।
मेरे पास इतने भी पैसे नहीं थे कि मैं एक महीने की किचन चलाऊं। मैंने उस समय एक लड़के, मेरे फ्रेंड आया हुआ था, वो वहाँ से गुजर रहा था, मैंने कहा यार रुकना और मुझे सिर्फ तुम दो हज़ार रुपये देना, मेरा हफ्ते दस दिन का काम चल जाएगा। And it happened in nineties,
हम्म।
समझ गए। दो हज़ार रुपये लेकर मैं जा रहा हूँ, वहाँ पर बेगम ब्रिज एक एरिया है, वहाँ से आगे चलता हूँ, बच्चा पार्क की तरफ जाता हूँ, तो वहाँ पर एक मैं दुकान है बहुत बड़ी, आर लाल और लाल डिप बुक, वहाँ पर एक ही दुकान हुआ करती थी जिसमें किताबें मिलती थी।
हम्म।
और मैं इससे पहले कि घर जाता, मैं उस दुकान में घुस गया। ध्यान से सुनिएगा ना, मेरे पास दो हज़ार रुपये हैं, वो भी मैंने उधार लिया, और किसके लिए लिए? किचन के लिए। और मैं डिप्रेशन में था, एंग्जाइटी में था, ये बीमारियाँ थी, और मैं वहाँ से अचानक किताब देखने लगा। एंड सडनली एक किताब को मैंने खोला, उस पर लिखा था, some invisible forces have brought this book into your hands.
<laughs> <chuckles>
कुछ अदृश्य शक्तियों ने इस समय ये किताब आपके हाथ में दी है।
हुँ।
उसमें ये सेंटेंस था, मुझे आज भी याद है, लेफ्ट पेज था, नीचे की दो लाइन में ऊपर वाली लाइन थी, and I bought it for hundred nine, four ninety rupees.
hmm, hmm. <laughs>
उस किताब को लेकर मैं घर चला गया and that book changed lot of things for me in life. Relationship की बात यह है कि आप उस रिश्ते के पर्पज़ को देखिए। जब आप शादी करते हैं तो पर्पज़ ये है कि आप खुश रहें, नंबर एक, आपकी जनरेशन, आपके बच्चे देश के, दुनिया के अच्छे सिटीजन बने, आपकी हारमोनी के कारण लोग आपको रोल मॉडल मानने लगे, आपके पेरेंट्स को एक शांति हो कि मेरे बच्चे दोनों, दोनों आप ही, ठीक है ना, वो खुश हैं।
हुँ। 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 हुँ।
समाज में आप एक नई ऊर्जा का संचार करें। अब इसमें बताइए कि लड़की का लंबा और गोरा होना जरूरी था क्या?
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
समझ गए मेरी बात? कहने का मतलब है कि आपको वैल्यूज़ क्या चाहिए उस रिश्ते में, पर्पज़ क्या है, आप कौन हैं।
हुँ।
अगर मैं कहता हूं कि ये मेरी वाइफ है, ये तो एक छोटा सा रोल है, वो वाइफ नहीं है, वो मेरी जनरेशन मेकर है, वो मेरी लाइफ का फ्यूचर बिल्डर है।
हुँ। हाँ।
अगर मैं उस आइडेंटिटी से वो लेडी को देखता हूँ तो मैं उसकी सौ कमियों को नहीं देखूंगा कि वो कैसे कपड़े पहनती हैं या उस पर पहनने भी आते हैं नहीं आते हैं, वो सिखाए जा सकते हैं।
हुँ। हुँ।
मैं देखता हूँ कि वो एक अच्छी पाथ शोअर है, भले ही वो उसकी आई मीन एजुकेशन दसवीं पास भी नहीं।
हुँ।
जब भी मैं किसी रिश्ते में जाता हूँ मैं देखता हूँ कि इससे हम किस पर्पज़ को पूरा कर रहे हैं। फिर दूसरी चीज़ गौण हो जाती है, तभी हम एक दूसरे के साथ ग्रो करते हैं। जब भी आप देखेंगे, आप भी अपने स्पाउस के साथ जब भी मीनिंगफुल बातों पर काम करते हैं, उस दिन का जो ये दिन होता है वो डिफरेंट होता है।
हुँ। हुँ।
और जब आप सिर्फ छोटी वैल्यूज़ पर बात करते हैं, ये प्रॉब्लम है, ये ठीक कर लेते हैं, ये प्रॉब्लम के लिए अभी मैं गाड़ी उठा तो गाड़ी उठाता हूँ, तो आप देखते हैं कि कोई बहुत एनर्जी नहीं है।
<laughs> हुँ। हुँ।
लेकिन जिस टाइम आप बैठे हुए हैं, कप एक कप कॉफ़ी पी रहे हैं, लेकिन आपने कुछ ऐसी बातें करी कि ये सवाल अगले podcast में हम डालेंगे या डालूंगी, तो वो जो मोमेंट आता है उस टाइम देखेगा कि आप किस तरह से भी है, तो रिलेट करना सीखिएगा, पहली बात। दूसरी बात, रिश्ते को जब भी बेहतर करना चाहते हैं तो दो वर्ड मैं बता रहा हूँ जो मेरे मेंटोर ने बताए थे।
हुँ, प्लीज़।
उस उन दो वर्ड्स को अगर आप अपनी लाइफ में अपना लेते हैं तो आप अच्छे से आई मीन अपने रिश्तों को चला लेंगे। हमेशा हम ये मानते हैं रिश्ते में कि ये मेरी वाइफ है, मैं इसका हस्बैंड हूँ, ये मेरे राइट हैं, ये उसकी ड्यूटी है।
हुँ। <laughs> अच्छा, ओह!
मेरे राइट है मैं कभी तक सोऊं, उसकी ड्यूटी है कि सुबह जल्दी उठकर वो चाय बनाए, पिताजी के पैर छुए, माताजी के का वो सर दबाए, बच्चों के लिए वो खाना बनाए, ये उसकी ड्यूटी है ना।
हुँ, हुँ। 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 <laughs>
ये कभी रिश्ता नहीं चलेगा।
हुँ।
इस रिश्ते को बढ़िया करने के लिए आप उल्टा कर दें, इसके राइट्स क्या हैं, ये भी ग्यारह बजे तक सो सकती है, ये भी अपने लिए पैसा खर्च कर सकती है आपके पॉकेट से निकाल कर, ये भी अपनी फ्रेंड्स के साथ किटी पार्टी खेल सकती है, ये भी अपने मायके जा सकती है, और मेरी ड्यूटी क्या है अब।
<laughs> हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो जब भी आप इस रिवर्स गेम को कर देंगे, आप इमीडिएटली एम्पैथी नाम के गुण को अपने जीवन में अपना लेंगे और आप लंबे समय तक चलेंगे।
हुँ।
तो हमेशा दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू को देखिए।
बहुत हुँ, बहुत सही सर। मतलब आई थिंक ये रिलेशनशिप पर बहुत एक क्रिस्प और it is all coming from experience. <laughs> Thank you so much sir. तो मैं अ, बहुत सारी चीज़ें बारीकी मैंने सम, समझी है अभी आपसे। मैं अब एक चीज़ डीप समझना चाहता हूँ आपसे, जो manifestation का जो प्रोसेस है, law of attraction का जो पूरा प्रोसेस है, जो आप बताते हैं 5-6 स्टेप में, 4-5 स्टेप में जो आप बताते हैं, मैं वो समझना चाहता हूँ, क्योंकि आपने जब वो मेरे को बताया था तो वो मैंने उससे इतना ज़्यादा रिलेट किया कि मुझे लगा कि यार अगर कोई भी इस प्रोसेस को फॉलो करे, इन सब एस्पेक्ट को समझ ले, तो वो आई थिंक लाइफ में वो कुछ भी manifest कर सकता है।
यस, वेरी ट्रू।
तो प्लीज उस पर आप थोड़ा बताएं।
मैं आपको उसके कुछ बेसिक वर्ड के साथ जोड़ता हूँ।
हम्म।
पहली तो बात है, ये यूनिवर्स जो है जिसको हम मिरेकल सबस्टेंस कहते हैं, इसे ये ऑलरेडी क्वांटम फिजिक्स में इसको इलेक्ट्रॉन्स कहा जाता है।
हाँ। हाँ।
और इलेक्ट्रॉन को पहले हमें गलत पढ़ाया गया था बोर्स की थ्योरी में कि वो एक पार्टिकल होता है, जबकि क्वांटम थ्योरी में वो एक वेव मिली है, एनर्जी मिली, वहाँ कोई वो नहीं है पार्टिकल। कमाल की बात यह है कि क्वांटम फिजिक्स में ये भी पाया गया है, double slit, Young's double slit एक एक्सपेरिमेंट है कि जैसे ही उस वेव को हम देखते हैं, वो कैमरा लगाया गया तो वो पार्टिकल में बदल जाती है वेव, और जैसे ही कैमरा हटाया तो वो वेव बन जाती है।
हम्म। ओह।
समझ, इसे फिर समझिएगा पहले। और इस एक्सपेरिमेंट को कहते हैं कि आइंस्टाइन ने किया तो वो डर गया था, उसने कहा था ये घोस्ट एक्सपेरिमेंट है।
अच्छा।
इसका मतलब मीनिंग ये है कि जब उन्होंने इस वेव को, जो उस पार्टिकल एटम के अंदर जो वेव थी, उसको जब एक गन से शूट किया और एक स्क्रीन लगाई गई, यंग स्लिट बारहवीं क्लास में पढ़ाया जाता है, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, तो वहाँ पर वो वेव दिखाई गई।
हम्म।
तो उन्होंने गलती से एक कैमरा लगा दिया, कैमरा तो दूर लगाया और वो भी एक मैकेनिकल था।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो अचानक पाया क्या कि अब वो जो शूट कर रहे थे वो वेव नहीं थी, वो तरंगे नहीं थी, वहाँ एक पार्टिकल दिखाई दिया।
पार्टिकल्स। हम्म।
तो वो चौंक गए कि अभी इतनी देर में इस वेव ने अपनी नेचर को कैसे बदल लिया। ध्यान से सुनिएगा। उन्होंने कैमरे को हटाया, फिर वो वेव बन गई। उन्होंने कैमरा लगाया, फिर पार्टिकल बन गया। इसका मतलब यह था कि जब जब इस वेव को ऑब्जर्वर मिला,
हम्म।
जब जब इस वेव को ऑब्जर्वर मिला तो ये पार्टिकल में बदल गई, रियलिटी में बदल गई।
ऑब्जर्वर मिला। ओह।
इसे कोलैप्सिंग द वेव कहा गया है।
हम्म। हम्म।
हमारे देश के एक बहुत बड़े न्यूरो साइंटिस्ट हैं, उनका नाम है अमित गोस्वामी, वो अमेरिका में है।
हम्म।
अगर आप एंथनी रॉबिन्स इवन जो डिस्पेंजा की किताब पढ़ेंगे तो उनका, उनसे ही वो फॉरवर्ड करवाते हैं आप किताबों को।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म।
अमित गोस्वामी ये कहते हैं, क्वांटम फिजिक्स के वो टीचर हैं, आई मीन एक्सपर्ट हैं, उन्होंने कहते हैं every time you observe, every time you create a dream, you create the reality and it is called the quantum event.
वाह। <laughs> हम्म।
यानी कि इस समय याद रखिएगा, इस समय ये जो podcast चल रहा है, यहां से इसका एक रिपल इफेक्ट आएगा और जो इस समय आपके दिमाग में है, चल रहा है दिल में कि यार मैं इस podcast पे इस आदमी को लेकर आऊं, और आपकी इंटेंशन अगर वो यूनिवर्सल है, प्योर है कि किसी का फायदा हो और मेरा भी फायदा हो,
हम्म। हम्म।
ठीक है ना, हम सेक्रीफाइस तो नहीं होंगे ना।
बिल्कुल।
याद रखिएगा वो आदमी बैठेगा यहाँ पर।
हम्म।
मुझे भी मालूम है कि यहाँ से every event whatever you are observing it will be fulfilled.
हम्म।
इसीलिए जब मैं अब पांच वर्ड आपको दे रहा हूं,
हम्म।
आपके पास उस वेव को कोलैप्स करने की पावर है। यह सांख्य दर्शन में लिखा हुआ है कि आप प्रकृति को कृति से पहले प्रे, प्रे मीन्स पहले, यानी कि जो चीज अभी बनी नहीं है वो सिर्फ रॉ मटेरियल है, उसे एक पुरुष चाहिए।
हम्म। हम्म।
और पुरुष का मतलब यहाँ जेंडर नहीं है, पुरुष का मतलब है कि क्रिएटर होना चाहिए।
हम्म।
तो अगर आप कोई भी चीज क्रिएट करना चाहते हैं, बेहतर बिलीफ है, बेहतर आइडेंटिटी, बेहतर पर्पस, बेहतर एक्शन, बेहतर वैल्यूज, बेहतर podcast, बेहतर वीडियो, बेहतर किताब, बेहतर पोएम, बेहतर, इमीडिएटली ये कृति, ये प्रकृति कृति में बदलने के लिए तैयार है, ये आपकी ट्यून पर डांस करने को तैयार है। इसीलिए आप देखेंगे जितनी भी चेंज वर्ल्ड में बदलाव आए हैं वो क्रिएटर्स ने किए हैं, कंज्यूमर ने नहीं किए।
हम्म।
कंज्यूमर तो खाने वाला होता है। पहली चीज है आपको टेलीपैथी आनी चाहिए।
ओके, हम्म।
टेलीपैथी का मतलब है जब मैं आपके माइंड से अपने माइंड की बातें बताना शुरू करूं। मैं ये अपने गॉड ऑफ मिरेकल का जो मेरा आई मीन प्रोग्राम है सिखाता हूं, और वो फ्री में दो घंटे की वर्कशॉप है, मेरी वेबसाइट पर पड़ी होती है।
ओके। ओके।
वहीं पर मेरी एक किताब भी है जो हिंदी, इंग्लिश और गुजराती में, जिसमें ये टेक्निक बताई गई है।
हम्म, मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा इस podcast के।
हाँ बिल्कुल डाल सकते हैं, वो फ्री में है और वो हर महीने होती है मेरी वर्कशॉप फ्री में।
ओके। हम्म, हम्म।
आप टेलीपैथी करना सीखिए। मान लेते हैं आपको आज एक ऐसा आदमी चाहिए जो आपको एक नए लेवल पर ले जाए। आप यकीन नहीं करेंगे कि मैं अभी दुबई में गया एंड जिसके साथ मुझे घूमना था, आई मीन जो मेरी गाइड बननी थी, मेरी टीचर स्टूडेंट, उन्होंने कहा कि सर मेरा बच्चा, बहू और मेरे हस्बैंड आ गए हैं वो तो।
हम्म।
I said यार मैं तो बोर हो जाऊंगा।
<laughs>
I and suddenly I got a message, Ram sir are you in Dubai and I found that somebody is there. I said yes but who are you?
hmm.
उसने कहा I am your Facebook friend and I am near you, where you from where you are uploading your I mean vlog and I want to meet you and I want to take you to the places. आप किसी और को मना कर दो कृपया तीन दिन के लिए। एंड I said यार ये क्या हो गया, ओ, मैं इतना अच्छा एंजॉय किया, मैं सोच रहा था यार बोर होऊंगा क्योंकि हस्बैंड इनके आ गए अमेरिका से, इनका बेटा बहू पोते वोते सब आ गए, but the things happen this way.
Hmm.
Telepathy का मतलब है कि जब आप कुछ लोगों को अट्रैक्ट करना शुरू करें, ये बहुत आसान तरीका है।
हम्म।
आप कभी भी किसी के प्रति कोई भी अगर भावना रखते हैं तो उसमें कभी भी आप सेल्फिश का भावना रखें, यानी कि ये नहीं कि वो मुझे आए मैं उसको लूटूंगा, नहीं।
हम्म। हम्म।
अगर मैं आपके साथ मिलूं तो मैं ये सोचूंगा कि इससे हम दोनों मिलकर कुछ ऐसी चीज़ क्रिएट करें, मेरा भी फायदा, आपका भी फायदा और यूनिवर्स का भी फायदा, तो अब यूनिवर्स आपको सपोर्ट करेगा।
टेलीपैथी के द्वारा आप लोगों तक अपना मैसेज भेज सकते हैं। ये मेरे पास असंख्य लोग हैं। एक आईएएस ऑफिसर ने मुझसे बताया, जो चंडा आई मीन मुंबई में मुझसे ट्रेनिंग लेके गई, she is fan of mine now.
हम्म।
उन्होंने कहा कि सर मैं आठ साल से अपनी सिस्टर से नहीं बोली थी, और जैसे ही मैंने आपकी टेलीपैथी वाली वर्कशॉप करी और मैं सिर्फ बैठ गई और मैंने अपने हृदय से कहा कि my tele my divine telepathy is sending my beautiful intention of health, wealth and prosperity to my sister, and मैं देख रही हूँ कि उसके ओरा में मेरे शब्द जा रहे हैं, वाइब्रेशन जा रहे हैं, और वो ये अब उसे एक्सेप्ट भी करी, उसका ओरा बदल रहा है। फिर मैं उसके कान में आपके अकॉर्डिंग मैंने उसके कान में बोल रही हूँ, I love you unconditionally, please forgive me, forgive my past, forgive my बातें जो भी है, and I too forgive you. उसने कहा कि राम सर आठ सालों से जिस लेडी ने मुझसे बात नहीं की, मेरे बहन ने, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स मुझे लगा कि यार ये एक मैसेज बजा and it's the same name. मैं बहुत देर तक सोचती रही और उसने कहा कि मुझे रात आप याद आए, सपने में दिखाई दी, और मैं जो भी बातें हैं मैं भूलना चाहती हूँ, मैं हम दोनों क्या दोबारा में शुरुआत कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते। दूसरी चीज़ है, अगर आप law of attraction चाहते हैं तो टेलीपैथी है मैन टू पर्सन, यानी कि उस आदमी को आप अट्रैक्ट करना शुरू करें या उस क्वालिटी के लोगों को।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप कई बार टेलीपैथी पूरे विश्व को भेजें कि मेरे पास एक आइडिया है और इस आइडिया को मैं भेजना चाहता हूं।
हम्म।
और आप मास्टरमाइंड इफेक्ट पढ़िएगा कभी, लॉ ऑफ सक्सेस का पहले ही टॉपिक है, उन्नीस इक्कीस साल की उम्र में मैंने पढ़ ली थी वो किताब, law of success, Napoleon Hill की, ठीक है ना।
हम्म। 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 बहुत बहुत अच्छी किताब है। हम्म।
उसने लिखा है कि आप एक बार अपने मैसेज को ईथर में छोड़िए तो सही, इंटेंशन के साथ, इंटेंसिटी के साथ, वो उन लोगों तक हमेशा पहुंचेगा जो उस काम को पूरा करेंगे। इसी को तो आप आई मीन ओम शांति ओम का डायलॉग कहते हैं कि पूरी कायनात आपके लिए लग जाती है, या फिर इसको आप ये कह सकते हैं कि ये एल्केमिस्ट का एक डायलॉग है, ठीक है ना।
कायनात। हम्म। <laughs>
दूसरी चीज़ है कि आप इसके अलावा दूसरे काम करिए, उसका टेलीपैथी जैसी चीज़ है वो है टेलीकिनेसिस।
ओके।
टेलीकिनेसिस का मतलब है जब आप अपना संवाद चीज़ों के प्रति करते हैं। कई बार आप अपने पेट्रोल से कहते हैं यार जाना वहाँ है, पेट्रोल कम हो रहा है, भगवान बस जब तक खत्म ना हो, जब तक हमें वहाँ ना पहुंच जाए या कोई हमें पेट्रोल पंप ना मिल जाए।
खत्म ना हो जाए, पहुँचना जाए।
And it happens. The same thing you do, even the writers do it with your pen, with their pen, कि मेरा पेन तब तक राइटर्स ब्लॉक को एक्सपीरियंस नहीं करेगा जब तक कि वो आई मीन जब तक कि मेरा पेन मेरे हाथ में है।
hmm.
ये बिलीव दे दिया उसको और वो पेन चलता रहता है।
हम्म। <laughs> बहुत।
That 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 is used. Even chef आपको देखेंगे भंडारे में लोगों को खाने को हम कहते हैं कि मुझे हमेशा, मैं लोगों को टेलीपैथी टेलीकिनेसिस कराता हूँ खाने से कि every time I am eating you, you are giving me lot of energy and you are giving me lot of opportunity also. आप अभी अपनी ड्रेसेस को telekinesis and when I am wearing you, you are attracting lot of people and money for me. आप अपनी कार को अट्रैक्ट करते, आप अपनी कार को टेलीकिनेसिस करते हैं कि आप मेरी फैमिली को सेफ रखें।
हम्म। हम्म।
एक किसान अपने हल को इसीलिए पूछता है दशहरे के दिन। Got my point. इसे हम टेलीकिनेसिस कहते हैं।
हम्म।
तीसरी चीज इससे भी इंपॉर्टेंट है, और वो चीज़ क्वांटम फिजिक्स आज पढ़ा रही है, हमारे उपनिषदों में बहुत पहले है। उसका नाम इंग्लिश में ही मैं बता सकता हूँ, उसका नाम है प्रीकॉग्निशन।
ओके।
प्रीकॉग्निशन का मतलब है जब आप अपने फ्यूचर को देखने लगते हैं, ये होगा, ये होगा, देख लेना ये ऐसे होगा, ऐसा ऐसा आपकी ऐसा ना आपकी इमेजेस बदलने लगती हैं।
ओह!
याद रखिएगा, इस समय समझ लीजिएगा कि कुछ ना कुछ स्पेशल होने जा रहा है, यूनिवर्स आपसे कुछ कहने जा रहा है। और अगर यूनिवर्स की बात चलेंगे तो चौथी चीज़ इससे भी इंपॉर्टेंट है, और वो है आपकी E S P, extra sensory perception, कि अचानक आप सुबह उठे और आप बेचैन से हैं।
हम्म।
कई बार लोग कहते हैं क्या हो रहा है अमित, आप कहेंगे नहीं कुछ नहीं।
हम्म, हम्म।
आपकी वाइफ ने कहा अमित कुछ यू आर नॉट कंफर्टेबल, नहीं नहीं ठीक नहीं, अचानक। और फिर एकदम से एक आवाज़ आती है, मान लेते हैं आपकी वाइफ की, ऐसी ही होता, सुनो अरे एक खबर आई है, और आप पहले ही कह देते मुझे मालूम था, मुझे लग रहा था।
लग कुछ लग ही रहा था आज।
इसे हम एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन कहते हैं। याद रखिएगा, याद रखिएगा, ये लेडीज़ को और बच्चों को खूब होती है, और उन लोगों को भी जो ड्रग्स या सबस्टेंस का नशा नहीं करते, जैसे दारू, गुटखा, ओवर ईटिंग या फिर ड्रग्स नहीं लेते हैं, उनको ये होता है। और इसमें एक क्लियर वॉयंस होती है। क्लियर वॉयंस का मतलब है जब आप किसी घटना को, पास्ट की घटना को प्रीकॉग्निशन करते हैं। ये तो फ्यूचर का था, ये पास्ट को, यार उस दिन मेरा एक्सीडेंट हुआ था, उस दिन तो मैं बड़ा दुखी हुआ था, यार मैं अनलक्की हूँ, लेकिन यार उस दिन तो अगर वो एक्सीडेंट ना होता तो।
हम्म, हम्म, हम्म।
अभी बताऊँ, आज 18 तारीख है, ठीक है ना, मेरा 19 तारीख को दुबई जाने का टिकट, आई मीन प्लान था, और मैं एक आदमी पर नाराज़ हो रहा था कि यार मैं चलते क्यों नहीं है, पाँच महीने चार महीने में जाता ज़रूर हूँ वहाँ पर ऐसे ही घूमने के लिए।
ओके। अच्छा। हम्म। हम्म।
एंड सडनली आई फाउंड यार हाउ लक्की आई एम, मैं वहाँ जाके करता क्या, न वहाँ खाना मिलता, न वहाँ पर शिवर चौक हो चुके होंगे सारे होटल्स के, it would have been help for me, ठीक है ना।
<laughs> क्या इस वक्त हम्म। हम्म।
तो प्री कॉग्निशन का मतलब है जो इवेंट आपसे बचाई गई है, जब आप पता करते हैं यार ये तो मेरे लिए बहुत फ़ायदे में हुआ, ठीक है ना।
हम्म।
और इसमें आप पता भी ये भी कर सकते हैं कि आप यूनिवर्स के, यूनिवर्स आपको law of attraction के लिए कुछ मैसेज भी भेज रहा है, इसके भी तरीके हैं।
ओके, मतलब ज- मतलब कि मैं अपनी मैनिफेस्टेशन की जर्नी में सही रास्ते पर जा रहा हूँ या नहीं जा रहा हूँ।
हाँ,
ओके, कैसे कैसे चलता है वो?
जब भी आप law of attraction के लिए अपने सबकॉन्शियस को काम देंगे, तो अगर वो आपकी इंटेंसिटी और इंटेंशन सिंक्रोनाइज्ड हो गई है, तो अब आपको याद रखिएगा, एक वर्ड मैं आपको दे रहा हूं, उसे कभी गूगल करिएगा, उस वर्ड का नाम है synchronicity.
हम्म। हम्म। ओके। Synchronicity, okay.
Synchronicity,
Okay.
Synchronicity का मतलब है कि आपने कहा कि यार मैं बड़ा परेशान हूँ और मुझे कुछ इस समय मुझे कोई आई मीन रेस्क्यूअर चाहिए, ईश्वर मुझे रेस्क्यूअर दे, और आप उस रेस्क्यूअर को टेलीपैथी भी कर रहे हैं कि please come in my life and save me, and suddenly You get a message and message could be visual, internal sound के आप अचानक सुबह ही आपकी तीन बजे आँख खुल गई, आपको ई एस पी आ रहा है, यानी कि एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन आ रहा है, और आपको लग रहा है कि यार फला आदमी से बात करता हूँ,
हम्म।
और आप तीन बजे एक मैसेज लिखते हैं, please when free you talk to me.
Call me. <laughs>
याद रखिएगा ये आदमी आपके माइंड में बहुत पहले से था, लेकिन इस सिचुएशन को देखते हुए यूनिवर्स ने अब आपको मैसेज भेजा।
हम्म।
आप परेशान हैं, सब कुछ आपका खो गया है। मैं एक आद, अगर आप एक कहानी पढ़ते हैं लॉ ऑफ सक्सेस में, मैं पढ़ा करता था, उस कहानी को बहुत बात बताया करता था, क्योंकि मैं मोटिवेशन की ज़्यादा बातें नहीं करता हूँ, मैं ट्रांसफॉर्मेशन की करता हूँ। तो एक आदमी ने कहा कि उसका सब कुछ बर्बाद हो गया, तो एक पहाड़, छोटी सी पहाड़ी पर गया, ये पहाड़ी नहीं थी, प्लेन ही था, उसने गाड़ी की और उस, खा, उसके बाद नीचे एक खाई थी, झरना टाइप था, जहाँ से उसको छलांग लगानी थी मरने के लिए।
हम्म। हम्म।
उसने कहा कि मैंने गाड़ी लॉक कर दी और मैं आगे चलने लगा कि अब मुझे मरना है, क्योंकि मैं अब बहुत कर्ज में आ चुका हूँ, मेरे लिए जीना बेकार है, अब कोई मतलब ही नहीं उठता। कि अचानक एक आवाज़ आई, हेलो। तो मैंने पीछे की तरफ देखा और एक आदमी पड़ा है कि वो पैरालिटिक है, उसके पास एक खड़ी, आई मीन छोटी सी व्हील चेयर है जो एक तरफ खड़ी है, और वो आई मीन ग्राउंड पे बैठा हुआ है, ऐसे ही लकीरें खींच रहा है। और उसने मेरी तरफ हंसते हुए कहा कि देखो what a wonderful sunshine, let us enjoy. And उसने कहा कि यार I immediately avoided the suicide attempt and I came back and everything changed. कई बार आप जा रहे हो और आप परेशान हो, यार सब कुछ बर्बाद हो गया, कुछ भी ठीक नहीं है, इंटरव्यू भी ख़राब हो गया, पैसा भी नहीं है, जिसके साथ दोस्त हैं वो भी बात नहीं कर रहे, वाइफ भी घर जाते ही नारा आई मीन दुखी होगी मेरी कंडीशन देखकर। And suddenly you get a person जिसकी टी शर्ट पर लिखा है whatever happens happens for a purpose.
<laughs> हम्म।
याद रखिएगा, कई बार आपने सोचा कि, कई बार हम कहते हैं कि law of attraction करते हुए अब किसी चीज़ को सोचो, आपने कहा sir it is a grey duck,
हम्म।
ठीक है ना, आपने मैंने आपने कहा कि मैं इंटेंसिटी क्रिएट कर रहा हूँ कि मेरी लाइफ में परि-, परिवार के लिए अच्छा धन या अपॉर्चुनिटी आए, और मैं आपसे कहूँगा कि सोचो कुछ, क्या मेटाफोर आ रहा है, इसे हम मेटाफोर कहते हैं, संकेत, सिंबल।
हम्म, हम्म।
आपने कहा सर ग्रे कलर की डक, ठीक है ना, और सडनली आप शाम को घूम रहे हैं, एक स्क्वायर है वहाँ पर, एक सडनली टॉय की दुकान है, वो पहले भी थी पर आप उसी तरफ को जा रहे हैं और पता चला विंडो में वही ग्रे डक बैठ रखी हुई है।
हम्म। <laughs> हम्म।
It is synchronicity that something is happening with you now, be cautious. और यहाँ पर अलग भी मैसेज मिलेंगे, यहाँ पर आपको एक मैसेज मिलेगा यूनिवर्स का, वो ये है receive the reward now, R R.
Hmm.
Receive the reward को कभी पढ़िएगा, आई मीन जो गहरी किताबें हैं, रिसीव द रिवार्ड का मतलब ये है कि आपके अंदर एक इंटेंसिटी बनेगी कुछ करने की।
हम्म।
बिकॉज कृति जब भी जब भी प्रकृति आपको कुछ देगी, वो ऐसे नहीं देगी कि मुझे पानी चाहिए तो पानी ऐसे आ जाएगा, आपको उसे रिसीव करना होगा।
ऐसे आ जाएगा। हम्म। हम्म।
इसे हम एक्ट ऑफ रिसीव कहते हैं।
हम्म।
इसको, इसका मतलब है कि हमें कोई एक्शन लेना है, एक्शन की इंटेंसिटी आपके अंदर बनेगी।
हम्म।
ये वो पल है कि जब आप एक्टिव हो जाएं। अगर आपने इस एक्शन को मार दिया तो फिर वो जीन में खड़बड़ हो जाए, जो जीन के ऊपर आप तक law of attraction के इम्प्रिंट पड़े थे वो सारे बर्बाद कर दिए।
हम्म।
तो इसे रिसीव भी करना होता है, नहीं तो ख़त्म हो जाएगा।
हम्म। हम्म, मतलब वो एक्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट हो जाता है इस पूरे manifestation के प्रोसेस में।
law of attraction का एक रूल जो सब ट्रेनर को बताना चाहिए और नहीं बताते, कई बार हो सकता है कि उनको मिस कर देते हैं, मैं बता रहा हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
Whatever God does to you it does through you. ये प्रकृति जब भी कृति में बदलेगी वो आपके द्वारा बदलेगी।
<laughs> हम्म। हम्म।
ये सांख्य दर्शन में लिखा है और मोनिस्टिक वालों ने इसकी ज्यों की त्यों ट्रांसलेशन करी कि whatever God does to you it does through you.
हम्म।
प्रकृति जब भी कृति में बदलेगी उसे पुरुष चाहिए, तो आप पुरुष का रोल तो करना पड़ेगा, यानी कि क्रिएटर तो आप ही रहेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
जब भी आप प्रेयर करते हैं, जब भी आप प्रेयर करते हैं तो इमीडिएटली ये यूनिवर्स आपके लिए उस प्रेयर का आंसर देना शुरू कर देता है।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, आपने मोबाइल उठाया, मोबाइल में आपने अमेज़ोन खोला और एक किताब बुक कर दी, उसके छः सौ सात सौ रुपये आपने पे कर दिए।
हम्म।
इमीडिएटली मैसेज आता है कि आपका काम शुरू हो चुका है।
हम्म।
अगले दिन आप देखते हैं तो उसमें लिखता है इस टाइम ये काम हुआ है, इस टाइम पैसा हुआ है, इस टाइम ये चल पड़ी है, राइट।
हम्म।
याद रखिएगा, exactly the universe is working for you. जब भी आप इंटेंशन और इंटेंसिटी को रखते हैं तो वो चीज़ें आपके साथ आ रही हैं।
हम्म। हाँ।
लेकिन अब अमेज़न अपना टाइम नहीं देता आपको, वो देता है कि प्रोबेबली इस दिन या पर्टिकुलर डे इस टाइम।
हम्म। हम्म।
वो जब देखता है कि यहाँ तक पहुँच गया तो वो टाइम भी लिखने लगता है।
हाँ, हाँ, हाँ।
इज दैट राइट? लेकिन आपने पैसा देती किताब आपके पास आ जाएगी, ऐसा नहीं हुआ।
हम्म, बिल्कुल। नहीं होता।
क्या ऐसा हो सकता है? तो एक किताब में लिखा शायद मिलियंस ऑफ ईयर्स के बाद आप जो भी सोचेंगे वो हो जाएगा, लेकिन अभी हमें हमारा माइंड इतना इवॉल्व नहीं हुआ। यही काम यूनिवर्स करता है। जैसे ही आप किसी भी प्रेयर को करते हैं और वो प्रेयर अगर कॉन्ग्रुएंट है, हार्मनी के साथ है, तो वो चीज़ें आपकी साथ तरफ आनी शुरू हो गई है। बस अब आपका काम ये होगा कि ये नहीं कि वो आ गई और वो दरवाज़ा आपके यहाँ खटखटाया और आप कहते हैं I don't believe it, I don't open the door.
hmm.
Door खोलना जो आपका है ये आर्ट ऑफ रिसीविंग है।
हम्म।
law of attraction की दुनिया में ये आर्ट ऑफ डूइंग है, यानी कि अब आप डू करिए, यानी कि आप कोई एक्शन लीजिए।
एक्शन लीजिए। तो जो आपने हार्मनी बोला, इसका मतलब यही है क्या कि जो आपके थॉट्स हैं, फीलिंग्स हैं और वो इंस्पायर्ड एक्शन अलाइंड है?
एग्जैक्टली एग्जैक्टली याद रखिएगा आप, कमाल की बात ये रहेगी कि जो आपकी वेव है जिसको आपको कोलैप्स करना है, उस पर ध्यान ये रखना है कि वहाँ पर कोई भी ऐसा आपके पास इंटेंशन नहीं होनी चाहिए जिसे करते हुए यूनिवर्स आपको मना करे।
हम्म। हम्म।
भाई आप मेरे से, मैं देखिए हर आदमी तो भीष्म नहीं बनेगा, मान लेते हैं आप मुझसे ही कह रहे हैं कि सर आप मुझे वो तरीका बताओ कि मैं आपके बच्चे को नुकसान कैसे पहुंचाऊं, तो वो तो सिचुएशन नहीं आएगी ना।
हम्म। <laughs> हम्म।
तो आप अगर यूनिवर्स के लिए कुछ करना चाह रहे हैं, यानी यूनिवर्स के लोगों के लिए कुछ करना चाह रहे हैं अपने फ़ायदे के लिए, तो आपकी इंटेंशन हमेशा सुनी जाए। इसमें सब बड़ी बात यह है कि आपको अपने हार्ट को भी समझना होगा। हार्ट में आपके सेंटर, आपकी जो इमोशन है वो आपके हार्ट में, माइंड में आपकी law of attraction की जो इमेजेस हैं वो माइंड में बनेगी, उसकी साउंड्स माइंड में होगी, लेकिन उसकी फीलिंग आपके हार्ट में होगी और इंस्टिंक्ट आपके गट में होगी।
हम्म। पर लेकिन जैसे आज के टाइम में कोई भी ह-, जैसे आपने हम बात भी कर रहे थे कि माइंड के, सब माइंड के बारे में बात करते हैं, हार्ट के बारे में कोई बात ही नहीं करता है।
इसलिए नहीं करते कि बस वो कुछ एक किताब ले ली और उन्होंने एक बेसिक स्टडी को गहराई तक नहीं करा। विद ड्यू रिस्पेक्ट, बेसिकली हमने मन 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 की बात कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आपको पता है आपके, अ, हंड्रेड ट्रिलियन जो बैक्टीरिया हैं आपके गट के अंदर, जिसको हम बड़ी आंत कहते हैं, उस अंधेरे में पड़े हुए न-, आ, सौ ट्रिलियन बैक्टीरिया हैं, they are managing even every decision of yours, not your mind.
हम्म। हाँ।
आप किसी भी किताब को पढ़ लीजिएगा, बहुत जल्दी ही ये माइंड से उतरकर हम गट के बैक्टीरिया पर आने वाले हैं। क्या आप यकीन कर सकते हैं कि आपके पास तेईस हज़ार छः सौ अस्सी या तिरासी जीन्स टोटल है जिनकी टर्न ऑफ टर्न ऑन होने से हमारी लाइफ चल रही है, जबकि उनमें अगर एक सौ, एक सौ पचास गुना कर दें, तेईस हज़ार को अगर हम एक सौ पचास से गुना करें तो इतने पा-, इतनी जीन्स हमारे पास माइक्रोबियोम के रूप में, हम इनको जीनोम कहते हैं ना, तो हम इनको माइक्रोबियोम कहते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
और याद रखिएगा इस इन जीन को यह तय हो चुका है ऑलरेडी मेडिकल साइंस में कि इन जीन को आप कभी भी बदल सकते हैं मेडिकल साइंस और अपने, अ, सोच के अनुसार जो आपके गट में है, और ये आपकी उन जीन को बदल देंगी तो आपकी जेनेटिक बीमारी कोई नहीं रही जो उम्र के बाद आती है।
वाओ।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ, आप पढ़ लीजिएगा किताबें, super gut is the name of the book, gut and mind and gut connection is the book, reset your factor, uh, reset your, uh, gut is, ठीक है ना, द रीसेट फैक्टर, ये सब वही है जो गम, आप गट बैक्टीरिया के ऊपर बोल रहे हैं।
Okay, sure. ओके।
And after ten years the whole magic will change. Even आपका law of attraction सारा का सारा आपके गट इंस्टिंक्ट से आता है। गट क्या कह रहा है आपका, माइंड सिर्फ एक ड्रीमर है, ठीक है ना, जो आपका क्रिटिक और डुअर है वो आपके गट और हार्ट में है।
हम्म। वाओ। <laughs> एक अलग लेवल पर इंसाइट मिल रही है जो कि आई थिंक, uh, बहुत ज़्यादा सभी के लिए आई एम श्योर बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं भी बहुत एस्पेक्ट इसके आज, आज फ्रेशली समझ रहा हूँ। सर अब मैं जैसे ना जब भी हम manifestation की बात करते हैं, law of attraction की बात करते हैं, ब्रेन की बात करते हैं, हम बहुत, हम शुरुआत यहाँ से करते हैं कि अपनी एनर्जी यूनिवर्स को देनी है या भगवान को देनी है या उस सुप्रीम पावर को देनी है। तो जो ये, जो ये यूनिवर्सल एनर्जी का जो कॉन्सेप्ट है, ये एनर्जी एक्चुअली में कहाँ जा रही है, ये है क्या?
जब हम एक वर्ड लेते हैं ना यूनिवर्सल, यूनिवर्सल, यूनिवर्सल का मतलब है एवरीवेयर।
हम्म।
यूनिवर्स ये नहीं कि मैं अलग हूं और यूनिवर्स अलग है, बिल्कुल नहीं।
हम्म।
जब हम यूनिवर्स की बात करते हैं तो इससे एक आई मीन एडजेक्टिव बनता है यूनिवर्सल, यानी कि एवरीवेयर, एक ऐसी एनर्जी जो सब जगह है।
हम्म।
जैसा कि मैंने बताया कि हर एक चीज़ जो भी बनी हुई है वो एक मैटर है, मैटर मॉलिक्यूल से बना है, मॉलिक्यूल एटम से बना है। एटम के अंदर पहले बताया गया था कि इलेक्ट्रॉन घूमते हैं, इलेक्ट्रॉन वहाँ घूमते हैं और वो इलेक्ट्रॉन है।
हम्म।
बाद में ये पाया गया वहाँ कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है, वहाँ सिर्फ एनर्जी है या वेव है, उसकी एक फ्रीक्वेंसी है और हमेशा फ्रीक्वेंसी में एक इंफॉर्मेशन होती है।
हम्म।
ये कभी भी फिजिक्स पढ़ोगे तब तक आप इसे डीपली समझोगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब सवाल उठता है कि वो जो यूनिवर्सल एनर्जी है उसके क्या स्वरूप है, उसके क्या गुण हैं। यहाँ पर आप कभी भी अद्वैत सिद्धांत को पढ़िएगा जिसे मोनिस्टिक थ्योरी ने पढ़ाया। मैं पांच सात गुणों को याद करके आपको बता रहा हूँ। Number one, it is everywhere, ये सब जगह है।
ओके।
नंबर दो, it permeates and penetrates everything, ये हर एक चीज को पेनिट्रेट करती है और ये हर एक चीज के अंदर है।
Okay.
O every one, I mean all in one and one in all, यानी कि ये वन चीज है जो हर एक में है, क्योंकि नेचुरली लास्ट की एनर्जी यही है।
और हम्म। हम्म।
मेरी घड़ी में भी ये घड़ी जरूर दिखाई दे रही, इसके बाद ये मॉलिक्यूल, एटम और वेव है।
हम्म।
तीसरी आई मीन इसकी नेक्स्ट बात यह है कि ये इनविजिबल है।
हम्म।
चौथी बात यह है कि इसका अपना एक नेचर है एक्सपेंड करने का। तो जब हम कहते हैं कि universe is expanding every time, तो it this energy is expanding.
Oh, hmm.
So कभी भी याद रखिएगा, law of attraction में जब मैं ये कहता हूं कि जी बहुत कंपटीशन है, जीवन में कोई कंपटीशन नहीं है।
हम्म।
Every time you are creating your space. बहुत सारी चीजें बनी हुई थी, आज एक आदमी आता है, ठीक है ना, वो फिजिक्स पढ़ानी शुरू कर देता है और फिजिक्स वाला बनकर एक बिलियन डॉलर ले लेता है, ठीक है ना।
हम्म। <laughs>
जबकि ये लग रहा था जी ये भी इंस्टीट्यूट आ गया, वो भी आ गया, उसने अपनी जगह बना ली, कल भी आएगा, क्योंकि यूनिवर्स तो एक्सपेंड कर रहा है।
बिल्कुल।
जब भी लोग कहते हैं कि इसमें बहुत कंपटीशन है, वो बेसिकली एक गलत परसेप्शन लिए घूम रहे हैं, वो यूनिवर्स को नहीं जानते। यूनिवर्स में कहीं कोई कंपटीशन नहीं है, No limit ही नहीं है, वहां कंपटीशन कैसे होगा जब आपकी बाउंड्री नहीं है वहां पर।
हम्म, there is no limit in the universe. सही बात।
इसका नेक्स्ट चीज ये है कि इसकी अपनी एक थिंकिंग है।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, आपका आम का पेड़ अपने गांव में बोए और मैं अपने गांव में बोऊं, वो एक ही समय पर फल देंगे, एक ही उनकी लाइफ साइकिल होगी, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
एक ही तरह से वो एक दो साल के अंदर बड़े हो जाएंगे और एक दो साल की उनकी एज, एज डिफरेंस रहेगा, वो अकॉर्डिंग टू देयर के कैसा उनको खाना मिला और वो चले जाएंगे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
नीम के पेड़ में कड़वाहट होगी, आम के पेड़ में आप जब पैदा होते हैं तो आपकी हड्डियां इतनी बड़ी नहीं थी, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
आप कहेंगे तो कैल्शियम से आई, कैल्शियम तो आप वहां भी पड़ा है, उसमें क्यों नहीं आया? यानी कि एक थिंकिंग आपको दी गई ना, जब पेड़ बड़ा हो रहा है, कोई भी चीज चल रही है, एक थिंकिंग है ना उसमें, तो इट थो इट थिंक्स.
<laughs> हम्म।
ये यूनिवर्सल एनर्जी जो है, इसके अंदर एक खास बात है कि इट थिंक्स.
हम्म।
जैसे किसी ने ऑब्जर्व किया तो वो पार्टिकल में कन्वर्ट हो गया।
हम्म, हम्म, हम्म।
इससे बड़ी चीज जो है ये है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जो मनुष्य है, जो मानव है, वो इसे अपने थॉट से इंपैक्ट करता है, प्रभावित करता है।
हम्म।
जो भी आप सोचेंगे उसे ये रियल मानकर उसे उसे पूरा करने पर लग जाएगी। समझने की कोशिश करिएगा। अगर आप अट्रैक्ट, अगर आप बार बार बीमारियों की बात कर रहे हैं तो बीमारी आनी शुरू हो जाएगी।
हम्म।
आप सॉल्यूशन की बात करें तो सॉल्यूशन आना शुरू हो जाएगा। तो जो थॉट आप लेकर चल रहे हैं उसे ये सुनती है।
हम्म।
अब आपका सवाल होगा कि अगर मैं ये कहूं चलो मैं कार मांग रहा हूं, ये रही इंटेंसिटी मेरी, मैं अपने पेरेंट्स को कार देना चाहता हूं, लाओ ना कार। तो यहाँ पर मोनिस्टिक थ्योरी ने कहा है कि हो सकता है कि एक मिलियन दो मिलियन ईयर्स के बाद हमारा माइंड इतना इवॉल्व हो जाए कि हम इस तरह से इस यूनिवर्स के साथ जुड़ जाए कि वो कार हमें बनाकर दे दे।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर आपके पास ये इंटेंसिटी है और आप ये कहते हैं कि मुझे कार चाहिए, तो इस समय ये कार कहीं ना कहीं बन रही है,
हम्म, हम्म, हम्म।
कोई ना कोई से बना रहा है, किसी ना किसी तरह से आपके देश में आएगी और एक दिन आपको एक एकदम से आपको एक फोन आएगा, अरे यार सुनो एक कार आई है, would you like to buy, and it's the same car.
हम्म। हम्म।
इसे हम law of attraction कहते हैं।
हम्म।
याद रखिएगा, इतना ही नहीं, अगर उस कार की इंटेंसिटी है तो उस कार के लिए जितना आपको पैसा चाहिए वो अपॉर्चुनिटी आपको आई मीन ये law of attraction दे, ये ये यूनिवर्सल एनर्जी देगी।
वापस अब <laughs> हम्म।
आपको इवन मैसेज मिलेगा कि ये करो, क्योंकि आपने उस क्वांटम इवेंट को तैयार कर लिया है कि ये क्वांटम इवेंट तो होनी है मेरे लिए।
हम्म।
वो टाइम क्या होगा वो डिफरेंट बात है।
हम्म।
भाई ऋतु अपने, आई मीन फल तो अपनी ऋतु पर ही आएगा, लेकिन आपने चूंकि उसको ये कह दिया कि मुझे कार चाहिए और उसमें टाइम भी दे दिया है, तो वो आपको अपॉर्चुनिटी भी देगा, वो लोग भी देगा, हो सके आपके एक दो बिहेवियर को भी बदल दे।
बिल्कुल। हम्म। <laughs>
अगर आप ओपन अप हैं और आपके पास बेकार की इमोशन नहीं है और आप पूरी तरह से ओपन अप हैं, कोई फियर नहीं है, तो अचानक आपको लोग मिलने शुरू हो जाएंगे। आप कहेंगे यार ये तो अपॉर्चुनिटी अपने आप आ रही है। नहीं, अपने आप नहीं आ रही, आपने manifest किया कि वो कार आपके पास आए, तो कार के लिए पैसा भी तो चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
Got my point?
बिल्कुल।
This way this I mean energy works, जो मैंने मोनिस्टिक थ्योरी में पढ़ा है और अद्वैत सिद्धांत में पढ़ा है।
बहुत सही। आपने इसमें एक बहुत अच्छी बात की अबाउट टाइमिंग की, डिवाइन टाइमिंग की। इस कॉन्सेप्ट को आप थोड़ा बताइए ना।
याद रखिएगा, कई बार हम बिना मतलब डेस्परेट हो जाते हैं।
हम्म।
हम ये मानते हैं कि ये मुझे इस समय चाहिए था, मुझे ये समय चाहिए था, मुझे ये समय चाहिए था।
हम्म।
याद रखिएगा, आप भी अपनी चेस बोर्ड पर अपनी चाल चलते हैं और एक चाल ऊपर वाला चलता है और आपसे बेहतर जानता है कि आपको वो किस समय पर चाहिए था।
हम्म। <laughs>
मुझे ये सक्सेस अभी, मुझे भी तो 25 साल की उम्र में चाहिए थी, मुझे भी तो 25 साल की उम्र में NLP का मास्टर बन जाना चाहिए था।
और पैंतीस तैंतीस साल की उम्र में मैंने सीख लिया था इसको और करने लगा था, तो मैं 2000 तक क्यों नहीं बना?
सही बात है।
याद रखिएगा, हर एक चीज़ का एक साइकिल है और पता नहीं आपको किन चीज़ों से बचाकर आपका एक साल, दो साल, तीन साल खराब नहीं किए। मैंने एक बार अपने मेंटोर से कहा कि साहब, मैं कई बार देखता हूँ कि मैं बहुत अच्छा स्टूडेंट रहा हूँ, ट्वेल्थ में मैंने बहुत अच्छा रिकॉर्ड बनाया था अपने मैथमेटिक्स का, और मुझे ये लगता था कि मैं रुड़की यूनिवर्सिटी हुआ करती थी, उस इंजीनियरिंग कॉलेज का मुझे स्टूडेंट होना चाहिए था, और यहाँ तक आते आते मैंने बीस साल ख़राब कर लिए, तब मुझे ये सफलता मिली।
हम्म।
तो दो दशक का मुझे रिग्रेट है। मैंने अपने मेंटोर से कहा, उन्होंने कंधे पे हाथ मारे और ज़ोर से हंसे। उन्होंने कहा इन बीस सालों में, इन बीस सालों में आपके पास वो बीमारी तो नहीं है जिनकी, जिनसे जान जाती है? मैंने कहा नहीं। आपके चेहरे पर ग्लो है? हाँ।
हम्म।
आपका ये समय ट्रेनिंग टाइम आपका चल रहा है, सही समय पर आपको रिवार्ड मिलेगा। आप ये कह रहे हैं कि पीएचडी आप दसवीं क्लास में कर लें, अभी नौवीं क्लास का आपको एग्ज़ाम पास नहीं हो रहा है।
हम्म।
याद रखिएगा, राइट टाइम आपकी लाइफ में आएगा और वो आ रहा है। जब भी आपकी लाइफ में, मेरे मेंटर वही कहा करते थे कि when you miss the bus, जब कई बार लोग कहते हैं I have miss the bus, तो मैंने एक बार उनसे कहा I have miss the bus in my life.
<laughs>
उन्होंने कहा don't cry, the car is coming.
<laughs> क्या बात।
लेकिन अगर आप रोते रहे ये कार भी निकल जाएगी।
हम्म।
ये आपका फादर जानता है कि आपको किस ऋतु में कौन से कपड़े पहनाने हैं जब आप एक शिशु हैं, और आपका अस्तित्व यहाँ पर पचास साल आपके कैलेंडर में है।
हम्म।
यूनिवर्स के लिए तो अभी एक सेकंड का करोड़वा हिस्सा भी नहीं हुआ, ठीक है ना।
<laughs>
वो आपको जानता है आपको कहाँ प्लेस करना है। आप अपने कर्म को, सिंक्रोनिसिटी को, मैसेज को ढूंढते रहो, सही समय पर आपको मिलेगा। कैसा ना हो कि आप गलत समय पर आपके पास पैसा आ जाता, उस समय आप अधूरे होते, आप किसी के साथ पंगा लेते, ठीक है ना, और आप किसी बिहाइंड द बार होते।
हम्म। हम्म।
तो everything happens at the right time also, so don't cry.
हम्म। वाह, बहुत सही। I think very, I think ये जो, ये जो पर्सपेक्टिव है ये समझना सभी को ज़रूरी है, क्योंकि आज के टाइम में स्पेशली यंग लोग बहुत जल्दी में सबको जल्दी जल्दी चाहिए। मैं तीन दिन ये कर रहा हूँ, मेरे को ऐसा कोई फास्टेस्ट बताओ, पाँच दिन में मैं कुछ MANIFEST कर सकता हूँ क्या, दस दिन में कर सकता हूँ? ये सवाल बहुत कॉमन है और, अ, हम डेफिनेटली अपनी तरह से कोशिश करते हैं इन सवालों के जवाब देने की, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी समझना ज़रूरी है कि यार अपनी एनर्जी दो आप एंड then wait, universe एक सही टाइमिंग डिफाइन करेगा और आपको दे देगा उस चीज़ को, वो भी ट्रस्ट करना ज़रूरी है।
कई बार यही सवाल लोग मुझसे पूछते हैं मेरी वर्कशॉप्स में, तो सर मेरे पास ये है, मैं जल्दी चाहता हूँ। मैंने कहा आप ये कह रहे हैं कि आप बिल गेट्स हैं तो आपका बच्चा नौ महीने से पहले पैदा होना चाहिए।
<laughs>
मतलब यूनिवर्स आपके लिए बदल जाए।
<laughs>
आप चाहते हैं कि क्योंकि आपके पास सब कुछ है, आप तो universe I mean Bill Gates हो चुके हैं, या आप मस्क हो चुके हैं, या आप, अ, फेसबुक के मालिक हो चुके हैं, तो आप इतना टाइम क्यों लगा रहे हो?
<chuckles>
यूनिवर्स मेरे लिए ढाई तीन महीने में मेरे बच्चे को लाए ना बाहर।
<chuckles>
लेकिन याद रखिएगा वो पैरालाइज्ड होगा।
हुँ।
जीवन में याद रखिएगा, जब मैच्योरिटी आएगी तभी वो फल मीठा लगता है, ठीक है ना।
बहुत सही, बहुत सही।
जब पकता है तभी मीठा लगता है।
हुँ।
और अगर इससे पहले आपने करने की कोशिश करी तो आप पैरालाई-, पैरालिटिक लाइफ जिएंगे।
हुँ। वाह!
यहाँ पर मैं एक सेंटेंस को बढ़ा देता हूँ। मेरे मेंटोर ने उस समय कहा, आपने वो बीस साल ख़राब करे जब सड़कें नहीं थी, मोबाइल नहीं था, टेक्नोलॉजी नहीं थी, ठीक है ना। एक काम करो ना, अपने बीस साल आगे के बढ़ा लो ना। अगर आपको अस्सी साल की उम्र में मरना था, एक से दस, एक सौ दस की में मरना।
<chuckles> हुँ।
अपनी सेहत को बढ़िया कर लो, बढ़िया माइंड को चलाओ, बढ़िया लोगों के साथ मिलो, बढ़िया जगह से बैठकर कॉफ़ी पियो, बढ़िया किताबों को पढ़िए, बढ़िया पोएम लिखो। एंड I said right.
हुँ।
और देखो लाइफ तो अब मिलेगी ना, बढ़िया हाईवे बनते जा रहे, बढ़िया कारें आ रही है, बढ़िया मोबाइल आ रहे, बढ़िया लोग आ रहे हैं आप जैसे, तो ये बढ़िया रहे ना बीस साल।
<chuckles> बिल्कुल सही।
फिर ये क्या कि आप पचपन साल या अड़तालीस साल की उम्र में आप पैरालिटिक पड़े हुए और आपने कहा मैं सात हज़ार करोड़ का हूँ और मेरा नाम झुनझुन वाला है, लेकिन अड़तालीस उम्र साल की उम्र में चल पड़े।
हुँ।
तो ये भी तो आप रोल मॉडल अच्छे नहीं ना।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। एक और जो एस्पेक्ट है manifestation का, वो है ग्रैटिट्यूड, आभार, मन में थैंक यू होना। क्योंकि मेरे जब भी मैं ये बात, अ, बहुत लोगों से करने की कोशिश करता हूँ तो मैं ये बहुत ज़्यादा पाता हूँ कि आई थिंक ये चीज़ बहुत लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि ये कितना इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आप दुनिया में दुनिया जहान की हर चीज़ कर रहे हो और ये नहीं है आपके अंदर।
जब मैं न्यूरॉन्स को पढ़ रहा था तो मैं उनकी, उनकी, उनकी तरीकों को पढ़ रहा था कि कैसे हमारा ब्रेन सेल्स, हमारे अंदर ब्रेन के अंदर एक फैक्टर होता है अमित, उसको हम कहते हैं reticular activating system.
हम्म, हाँ।
Reticular activating system एक physical part of the brain है। वो ये तय करता है कि आपके किस थॉट को वो यूनिवर्स में भेजे और यूनिवर्स के किस फोकस को आप तक पहुंचाए।
हम्म। हम्म।
समझ गए मेरी बात? किन चीज़ों को आप देखें, किन चीज़ों को आप सुनें, वो ये तय करता है। कई बार आपने देखा होगा जब आप अपने बच्चे के स्कूल ढूंढते हैं तो स्कूल के ऐड दिखाई देने शुरू हो जाते हैं।
हम्म, हम्म।
जब आप कार की प्लान करते हैं तो वही कारें दिखाई देनी शुरू हो जाती है।
<chuckles> बिल्कुल।
ये नेचुरल है।
हम्म।
जब भी आप किसी भी थॉट को लेकर, अ, अपने आर ए एस फैक्टर को बताते हैं तो R A S factor basically उस समय आपके फोकस को डाइवर्ट नहीं होने देता, वो बल्कि उसको वन पॉइंट कर देता है।
नैरो कर देता है।
अब समझने की कोशिश करो।
हम्म।
इसका अगला वर्ड है माइलिन इंसुलेशन। ये नया वर्ड आएगा आपकी लाइफ में, माइलिन इंसुलेशन, ठीक है ना।
हम्म, हम्म।
एक किताब भी आपने शायद करी है या नहीं करी है, टैलेंट कोड। टैलेंट कोड का एक वो रूल है कि जिस चीज़ को आप बार-बार करने लगते हैं तो वो नेटवर्क बन जाता है।
ओके।
मान लेते हैं मैं एकदम से कह रहा हूँ I need money and I want to convert a good, I mean I want to produce a good university, तो ये पहला थॉट फायरिंग हुई, ये फिर ख़त्म हो गया।
हम्म।
फिर मैं बैठा मेडिटेशन में, I want up to build a university, फिर ये हुआ।
हम्म। हम्म।
इसे हम फायरिंग कहते हैं।
हम्म।
फिर ये फायरिंग होने के बाद ये पंद्रह बीस दिन के बाद ये वायरिंग हो जाती है कि जब मैं उस यूनिवर्सिटी के अंदर घूम रहा हूँ, वहाँ पर मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, वहाँ पर मैं वहाँ से बहुत सारे लोगों को जॉब देकर निकाल रहा हूँ, वहाँ पर फंक्शन चल रहे हैं, तो ये वायरिंग हो गई।
ओह, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
याद रखिएगा ये वायरिंग भी बेकार है। इसके बाद हमें चाहिए इसके ऊपर इंसुलेशन, यानी कि ये टूटे ना।
अच्छा, ओके। हम्म, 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 हम्म।
गोट माय पॉइंट. यहाँ पर हमारे पास एक केमिकल होता है जो chemical of law of attraction होता है, इसको भी हमें नहीं पढ़ाते हैं। उसका नाम है myelin insulation, M Y E L I N.
okay.
कभी भी गूगल कर सकते हैं हमारे दर्शक। माइलिन इंसुलेशन इसके ऊपर इस तरह से चढ़ जाता है जैसे हम कॉपर वायर के ऊपर रबर चढ़ाते हैं जिसमें से हमारा कोई करंट रिलीज ना हो और वो पूरी करंट हमें हमारी मोटर को चलाए या हमारी इलेक्ट्रिसिटी डिमांड्स को पूरा करे।
करेक्ट। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
Is that right?
Right.
अब हम बात करते हैं ग्रेटिट्यूड की।
हम्म।
ग्रेटिट्यूड को दो तरह से लेना, लेना होगा। ये है क्या? अगर आप कहते हैं आई ऑफर माई ग्रेटिट्यूड, कई बार लिख देते हैं रोजाना मुझे ये, ये आई मीन पंद्रह हज़ार मेरे स्टूडेंट हैं तो ग्रेटिट्यूड राम सर, तो मैं जानता हूं कि ये पूरी तरह से नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये तो एक वर्ड हुआ, मेरा बीपी 120 होना चाहिए तो इससे नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ग्रेटिट्यूड का मीनिंग है कि आप एक सर्टेनिटी को क्रिएट करें माइंड में कि जिस चीज़ की मैंने आई मीन सीकिंग की है, बैगिंग नहीं, law of attraction में कभी बैगर नहीं बनना, सीक करना।
हम्म। हम्म। हम्म, सीकर बनना है।
तो जिन चीज़ों को मैंने सीक किया है और मैं ये देख रहा हूँ पूरी तरह से विजुअलाइज करते हुए कि यूनिवर्स उसे मेरी तरफ उसने भेजना शुरू कर दिया है, and soon it is coming at the right time according to the father's will.
हम्म।
ठीक है ना, वो मेरे पास आ रही है। तो जब मैं दिल्ली से गुवाहाटी की ट्रेन में बैठ चुका हूँ, ट्रेन चल पड़ी है, तो मैं श्योर हूँ ना कि गुवाहाटी तो पहुंचेगी ट्रेन, तीन दिन में नहीं तो तीन साढ़े तीन दिन में पहुंचेगी, चार दिन में पहुंच जाएगी।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
यस और नो?
बिल्कुल।
बट मेरे अंदर सर्टेनिटी आ गई ना। तो इस समय जब मैं ग्रेटिट्यूड करता हूं तो ये मैं हमेशा ग्रेटिट्यूड का रूल होता है कि आप एक सर्टेनिटी में जियो कि वो जिन चीज़ों को आपने डिमांड किया था, सीख किया था, वो यूनिवर्स ने भेजनी शुरू कर दी है और वो आपकी तरफ आ रही है और आप इस अनसर्टेनिटी में थैंक यू बोल रहे हो।
हम्म।
जब आप इस सर्टेनिटी को बार बार करते हैं तो आपकी wiring, firing, firing, I mean I I feel that it is coming towards me and it is, कल सूरज निकलेगा ना मेरे और आपके लिए, आपके लिए भी निकलेगा ना फ्रेंड्स, निकलेगा ना, कल भी हवा हमारे लिए बहेगी ना, पता है ना।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
पर कभी हमने इसकी सर्टेनिटी को जिया? जीते डेली हैं लेकिन कभी इसको एक्नॉलेज नहीं किया।
हम्म, हम्म।
लेकिन जब मैं कर रहा हूं कि ये मेरे लिए आ चुका है, the tomorrow sun is coming for me, तो जब आप इसकी फायरिंग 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 और ये वायरिंग हो गई, अभी भी काम नहीं होगा, फिर ग्रेटिट्यूड रखते रहिए। And suddenly somebody has come, अरे यार तुम्हारे कुछ पैसे थे मेरी तरफ, वो दस लाख रुपए ले लो यार अपने।
<laughs> हम्म।
एंड सडनली You say thank you very much, मुझे मालूम था ये आएंगे।
हम्म।
ये नहीं कहेंगे अरे मुझे नहीं मालूम था, हमेशा ये कहेंगे आएंगे ये, क्यों नहीं आएंगे, it's my money and it will come at the right time.
हम्म। Hmm.
And अब ये माइलिन होनी शुरू हो गई। तो ग्रेटिट्यूड आपकी माइलिन को स्ट्रोंग करता है, क्योंकि और आपके पास कोई तरीका नहीं है, नहीं तो आपके लो-, दुनिया आपको रेफरेंस कहेगी बड़े तुम तो प्रेयर कर रहे थे जाके हिमालय में, मिला क्या आपके यहाँ?
वाओ। हम्म।
मिला तो कुछ नहीं, लेकिन आप जानते हैं मिलेगा, लेकिन आप एक सर्टेनिटी में जीते हैं।
हम्म।
तो अगर आप जीवन में law of attraction का आनंद लेना चाहते हैं तो सर्टेनिटी को एंजॉय करिए कि ये मेरे लिए होगा, कल मेरे लिए सूरज निकलेगा, मुझे मालूम है, मेरी लाइफ में वो लोग आएंगे। और अगर किसी हफ्-, किसी महीने मेरा अच्छा बैच नहीं बन रहा, मुझे मालूम है everything happens for a purpose. किसी चीज़ के लिए मुझे यूनिवर्स ने कहा कि अब इसको बंद कर, थोड़ी देर के लिए टेंशन में जा। जब भी टेंशन में जाते हैं आप तो एक नई चीज़ क्रिएट करते हैं। याद रखिएगा, law of attraction का एक रूल बता रहा हूं मैं आपको। जब भी जीवन में आपके चलता हुआ काम बंद हो जाए, जब भी आपके सामने रोड ब्लॉक ऐसा है कि अब क्या करूं, जब भी आपकी लाइफ में एक ऐसी चीज आ जाए जिसको आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था, समझ लीजिएगा यूनिवर्स आपको एक बड़ा मैसेज देना जा रहा है।
हम्म।
इसको पढ़ना शुरू करिए। सारे मिरेकल्स याद रखिएगा अनएक्सपेक्टेड इवेंट के बाद आते हैं।
हम्म।
यहीं पर लोग मर जाते हैं अधिकांश। मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? इसलिए हुआ कि यूनिवर्स तुमसे कुछ कहना चाह रहा है, तुम यूनिक हो।
हम्म।
You are not just a human being. मैं, मुझे मालूम है, मुझे इस धरती पर बुलाया गया है, भेजा गया, मैंने बर्थ नहीं लिया, मुझे मालूम है। आप भी तो सोचिए कि मैं आपसे कह रहा हूं Amit, you are not here just to take I mean some actions.
हम्म।
आपको यहां सेलेक्ट किया गया था, बहुत सारी और भी आत्माएं रही होंगी, उनको पीछे करके पहले अमित को नीचे भेजना, आई मीन पृथ्वी पर भेज।
हम्म। हम्म।
You are selected by the universe, this earth invited you.
hmm.
जब आपको इतना बड़ा मौका मिला है तो फिर आप एक सर्टेनिटी में क्यों नहीं जीते हैं कि आप यूनिक हैं?
हम्म। हम्म। मतलब वाओ। एक्चुअली मैं अगर हर कोई ये सोच ले कि क्या बा special child of the God, तो I think वो सर्टेनिटी में एक्चुअली जीने लगेगा कि भाई कल सूरज निकलना है, चीज़ें मुझे मिलेंगी और वो डिवाइन टाइमिंग है उसका। I need just have a faith.
अगर आप इस चीज़ पे बिलीव करें ना, मैं आपको एक लास्ट पॉइंट बता रहा हूँ सबसे बड़ा।
प्लीज.
जब ऑब्जर्वर उस इलेक्ट्रॉन को प्रोड्यूस कर रहा है रियलिटी को, समझ गए?
हम्म।
याद रखिएगा, आप भी पहले इलेक्ट्रॉन थे इस यूनिवर्स में, किसी ने आपको कोलैप्स किया है, यानी कि इस बॉडी में बदला है।
हम्म।
Might be two parents of yours, हो सकता है वो समाज ने उनको वैल्यू दी थी कि बेटा पैदा करो भाई या बच्चा पैदा करो।
हम्म।
हो सकता है उस समय उन दोनों का विचार यूनिवर्स के साथ मिला हो। तो हम यहाँ पर कुछ दिन के लिए आए हैं एक वस्तु की तरह, लेकिन वस्तु वर्ड अच्छा ठीक नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि हम वस्तु के परे हैं, हम सोच सकते हैं, जो ड्रीम हम कर सकते हैं वो एक पशु नहीं कर सकता।
हम्म। हम्म।
वो अपनी सिर्फ और सिर्फ पशु के दो डिमांड होती है, सर्वाइवल और मेटिंग, यानी कि वो अपनी फैमिली को बढ़ाते हैं और वो सर्वाइव करते हैं।
हम्म। हम्म। प्रेजेंट करना।
हम इसके परे भी जाते हैं। और अगर हमारे पास यही दो डिमांड है जो आजकल मैं देख रहा हूँ कि किसी तरह से पैसा कमाओ और बस किसी को अट्रैक्ट कर लो, तो याद रखिएगा आप पशु से ज़्यादा नहीं है। पशु के परे जाने का मतलब है कि आप कंट्रीब्यूट करें। याद रखिएगा मैं और आप यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ही थे पहले कहीं इस यूनिवर्स में, किसी ने हमें कोलैप्स किया है और हम यहाँ कुछ समय के लिए आए हैं।
बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म।
और हमारा काम है कि जैसे ये माइक अपना काम कर रहा है, हमें अपने काम को ढूंढना है और वो जो काम को ढूंढना है उसी का नाम पर्पज ऑफ लाइफ है।
अपना काम। वाह! हम्म।
तो जब हमें यहाँ कोलैप्स किया गया है तो इस मोमेंट को मैं किसी के आई मीन लेग पुलिंग से, किसी क्रिटिसिज्म से, किसी गालियों से क्यों सुनूं?
हम्म, हम्म।
मैं I am a collapsed energy. जब आप फिजिक्स में पढ़ रहे हैं ना, collapse I mean collapse of the wave, तो we are also wave, we were wave, now we have been collapsed into particle.
हम्म।
वो पार्टिकल ह्यूमन बीइंग है और ह्यूमन के बारे में तुलसीदास ने लिखा है कि बड़े भाग्य मानुष तन पावा, ये बड़े भाग्य थे जो मनुष्य का तन मिला, तो इस भाग्य को और आगे तक लेकर जाओ।
<laughs> हम्म, बहुत, बहुत ही एनलाइटिंग। <laughs> बहुत सही सर। मैं, uh, we are almost towards the end of the, the conversation now. ऐसा तो मन नहीं कर रहा है कि खत्म करें, बट मैं आपसे कुछ आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा सो दैट, uh, लोगों को क्रक्स भी मिल जाए। मैं, मैं जानना चाहता हूँ कि ऐसी कोई law of attraction या NLP Technique जो लोग डेली लाइफ में ओवरऑल सक्सेस के लिए अब उन्हें करना चाहिए।
हाँ देखिए, मैं NLP में आ, मैंने 16 चैप्टर्स को इंट्रोड्यूस किया था जब इंडिया में आया, मैंने लॉन्च किया, सब लोग वही सोलह पढ़ा रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
अब मैं 28 चैप्टर आई मीन इंट्रोड्यूस कर चुका हूँ। My name I mean NLP next gen NLP 2.0।
Okay.
तो it is a new beginning. शायद किसी ने अट्रैक्ट किया होगा मेरी इस सेक्शन को।
हम्म।
बहुत सारी टेक्निक है वैसे तो, इन 28 के 28 में एक एक टेक्निक हो सकती है, लेकिन जब तक आप NLP नहीं सीखते हैं तब तक मैं आपको एक टेक्निक दे रहा हूँ, और वो टेक्निक है लिव इन द जोन।
हम्म।
एक ऐसे जोन में रहिए, एक ऐसी स्टेट में रहिए, एक ऐसे मूड, एक ऐसे फ्लो में, एक ऐसी एनर्जी में रहिए, मानो things are happening for you in this universe. मानो चीज़ें आपके लिए वही हो रही हैं जो तुम चाहते हो।
हम्म।
सुबह जब आप उठें तो आप सीधी आपकी स्पाइन हो, उसी तरह से चेहरा देखें और अपने चेहरे को ही देखें, ओए आज तो तेरे लिए सब कुछ यूनिवर्स कर रहा है, खुश हो जा, अपना ही चेहरा देखकर मुस्कुराएँ।
हम्म।
जब आप चलें तो आपकी चाल में वही एक एनर्जी होनी चाहिए, as if the universe is doing something unique for you. जब आप किसी से बातें करें तो आप उस चीज़ को देना शुरू करें। इसे हम लॉ ऑफ रेडिएशन कहते हैं। यूनिवर्स में law of radiation, law of attraction का दूसरा नियम है, यानी कि जिस चीज़ को आप पाना चाहते हैं उसे रेडिएट करें।
हम्म।
जब आप पाना चाहते हैं कि आपकी लाइफ में समृद्धि हो, पैसा हो, सेहत हो, बढ़िया रिश्ते हों, आपका बढ़िया पार्टनर हो, आपकी जनरेशन बढ़िया हो, तो आप वही एनर्जी आई मीन रेडिएट करना शुरू करें। जब आप किसी से मिलें ये ना कहें और कैसी कट रही है, बल्कि ये कहें अरे आज बड़े खूबसूरत लग रहे हो, अच्छा है, ऐसे ही आप रहा करें, आशा करता हूँ कि कल भी आपके लिए मस्त रहेगा, बिंदास रहेगा।
तभी वापस आइए। <laughs>
तो आप एक जोन में रहें एज if मानो, और उस जोन में रहने के लिए चार चीज़ें करनी होंगी।
हम्म।
सबसे पहले स्पाइन को अपनी सीधी और अपने कंधों को हमेशा मजबूत रखें जब भी किसी से मिलें।
हम्म। हम्म।
नंबर दो, आप अपनी इंटरनल वॉइस को पॉजिटिव रखें, ये नहीं कि आप कंप्लेनिंग मोड में हो, भगवान ने ये क्या कर दिया, भगवान ने कोई गलत नहीं कर रहा है।
हम्म।
कभी भी एक बढ़िया शेफ अपना बनाया हुआ खाना बिगाड़ता नहीं है। उन्होंने आपको बड़े प्यार से इस पृथ्वी पर इनवाइट किया है, वो भला आपको क्यों दुख देंगे? वो दुख तो आपके अपने हैं जो आपने परसीव किए हुए हैं।
बिल्कुल।
सो हम परसीव्ड दुखों को जीते हैं, दुखों को नहीं जीते।
हम्म।
हमेशा आप इंटरनल साउंड को बढ़िया करते हुए चेहरे पर एक भाव लाएं जो अस्सी मसल, अस्सी बिलियन, आई मीन एट्टी मसल्स हैं, वो डायरेक्टली एक स्पेशल कॉन्टैक्ट बनाती है आपके आर एस के साथ, रेटिकुलर एक्टिवेटिंग से, यानी कि आपकी अस्सी मसल्स कहनी को ये बताती रहे everything is fine and something is, I am the unique person on this earth and for me, मेरे लिए तो यूनिवर्स को कुछ कर ही रहा है यूनिक, और जब भी करेगा वो सही समय पर करेगा, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
ये तीन चार काम कर लें और एक जोन में रहें। जब भी आपका जोन बिगड़े तो फिर इस podcast को याद कर लें, अमित जी का चेहरा ये शो करता है।
<laughs> Thank you so much sir. इसमें सर, अ, मैं, अ, आखिरी चीज़ के बारे में बात करूंगा। अ, आपने बहुत सारी किताबों के बारे में बात की, जैसे आप खुद 700 से ज़्यादा किताबें पढ़ चुके हैं अपनी जर्नी में, अभी भी पढ़ते रहते हैं।
हाँ, अभी भी पढ़ता रहता हूँ, उनको ही रिपीट करता रहता हूँ कई बार।
वाह!
फॉर एग्जाम्पल मैंने अनलिमिटेड पावर कम से कम दो सौ बार पढ़ी है। <laughs>
<laughs> एंथनी रॉबिन्स की।
हाँ।
वाह! तो अभी सर, अ, ऐसी कोई भी टॉप 5 किताबें जिस सब्जेक्ट के बारे में हमने बात की पूरा, चाहे वो क्वांटम फिजिक्स हो, चाहे वो law of attraction, manifestation, NLP, basic अगर कोई भी इंसान अपनी स्पिरिचुअल जर्नी को शुरू करना चाहता है या इसके बारे में और इन डेप्थ जानना चाहता है, कौन सी ऐसी 5 किताबें जो उसको ओवरऑल लाइफ में बहुत मदद करेंगी?
आ, देखिए, जहाँ तक सवाल है, जिस बुक ने मुझे बहुत प्रभावित किया उनमें से NLP के पॉइंट ऑफ व्यू से तो अनलिमिटेड पावर थी, पर वो लोगों की इतना इजीली समझ में नहीं आती, क्योंकि मुझे भी वो दस बार पढ़ने के बाद एक बिलीफ मिला था, यार अगर मैं दस बार के बाद भी समझ नहीं पा रहा हूँ तो लोग तो एक बार में ही छोड़ देते, तो मैं तो यूनिक बनूंगा इस देश में, और वो हो गया।
<laughs>
लेकिन उन्हीं की एक किताब है जिसका नाम है अवेकन द जायंट विदिन।
आह, वाह! हम्म।
उस किताब ने मुझे बहुत प्रभावित किया और मुझे बहुत हेल्प करी, स्पेशली कि कैसे मैं अपनी आइडेंटिटी को एक्सपेंड करूँ।
हम्म।
आइडेंटिटी एक्सपेंशन मैंने वहाँ से सीखा। दूसरी किताब ने जो मुझे वो है, वो एक राइटर का नाम मैं बता देता हूँ, आई थिंक उनका नाम है रुइस, मोइल रुइस। उनकी पहली किताब का नाम है फोर एग्रीमेंट्स।
अच्छा, अच्छा, ओके, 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 हाँ, हाँ, ओके, हाँ, गॉट।
तीसरी किताब मुझे मिली है बिकमिंग अ सुपर ह्यूमन, ठीक है ना।
हम्म, हम्म।
बाकी जो आ, हमारी अपनी आई मीन डिवाइन बुक है गीता, वो तो मेरी फेवरेट है, जब भी कुछ होता है तो मैं उसको ही पढ़ता हूँ, वहाँ से उससे बाद ज़्यादा कुछ नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
फिर भी अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप आई मीन उपनिषद या दर्शन, जो इंडियन दर्शन शास्त्र है उसको पढ़िएगा, लेकिन समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है उनको, क्योंकि वो बहुत वेग लैंग्वेज में लिखे होते हैं।
शास्त्र, हम्म। हम्म। हम्म।
एक किताब ने मुझे बहुत करियर दिया है और वो सेहत के लिए है, वो है mind and gut connection and super gut.
Okay okay.
इस किताब ने मुझे बहुत प्रभावित किया है। बायोलॉजी ऑफ बिलीफ, एपिजेनेटिक्स सीखी जहाँ से मैंने कि कैसे एक थॉट आपके जीन को बदल देता है, और मैं एपिजेनेटिक्स को बहुत रेगुलरली प्रैक्टिस करता हूँ।
हाँ। हम्म हम्म।
अभी मैंने अपने करीब करीब टेन परसेंट बालों को बढ़ा लिया है NLP से।
Okay. Wow wow amazing amazing sir ये मतलब इसमें से कुछ किताबें मैंने पढ़ी हुई हैं और
हाँ, सबसे पहली बुक थी मेरी जिसने मुझे इम्पैक्ट डाला था, वो थी law of success.
Law of success, हाँ, जिसके बारे में आपने कई बार रेफरेंस भी दिया।
हाँ, at the age of twenty one, ये इंडिया में नहीं थी वो, तब मैंने एक रिवार्ड जीता था, तो उसमें रिवार्ड में मुझे मिली थी।
हम्म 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 हम्म। आई थिंक ये मेरी जब मैंने अपनी अप, अपना reader books club चैनल शुरू किया था, इनिशियली मैंने ये किता, इस किताब को पढ़ा था, बट जैसा आपने बताया कि आपने इस किताब को बहुत बार पढ़ा है, तो आई थिंक मुझे मेरे को वो मैंने आई थिंक एक या दो बार पढ़ा है, तो मुझे शायद इट इज़ द टाइम, ये रिमाइंडर है शायद आज आपका कि मेरे को उसको दोबारा पढ़ना चाहिए। <laughs> Thank you so much sir. Finally sir, I think सिर्फ मुझे ही नहीं, आई एम श्योर सभी लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिला होगा इस इस पूरे podcast से। आप हमारी ऑडियंस को फाइनल वर्ड्स आप क्या कहना चाहते हैं कि this is now you you do now, final advice आपकी तरफ से।
देखिए, आपके पास लाइफ में बहुत सारी इवेंट आएंगी और वो आप यूनिक नहीं है कि आपकी लाइफ में नहीं आनी चाहिए। वहाँ पर प्रॉब्लम्स भी आएंगी, चैलेंजेस भी आएंगे, रिश्तों का टूटना भी आएगा, ब्रेकअप भी आएगा, फेलियर भी आएगी, अब्यूज़ भी आएगी, मारपीट भी आएगी, इमोशनल ट्रॉमाज भी आएंगे। लेकिन एक बात याद रखिएगा, आप पृथ्वी पर इनवाइट किए गए हैं। यूनिवर्सल फोर्सेस के द्वारा आपका विशेष सिलेक्शन हुआ है। एक जीवन मिला है, दूसरे की गारंटी नहीं, अगर मिल भी गया तो आपको पता नहीं होगा। एक इम्पैक्ट छोड़कर जाइएगा। याद रखिएगा, ये प्रकृति एक इंतज़ार कर रही है कि वहाँ उसे एक पुरुष मिले, क्रिएटर मिले, वो आप हो सकते हो। और आप एक यूनिक क्रिएशन क्रिएट करिए, क्योंकि अगली जनरेशन आप ही की तरफ देख रही है। और जब तक आप इस ड्यूटी को पूरा नहीं करेंगे, याद रखिएगा, you are hurting yourself, you are hurting me and you are hurting the whole universe.
वाह, <laughs> amazing sir, thank you so much for your message sir. अगर कोई भी इंसान अगर आपसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहता है या आपकी टीम से कनेक्ट करना चाहता है, तो उसके रिसोर्सेज क्या क्या हैं?
Ram Verma dot com पर आ जाएं, वहाँ पर मेरी ईमेल आईडी है और वहाँ पर टेलीफोन नंबर्स भी दिए गए हैं।
अच्छा, ओके, अच्छा, ओके,
और ram verma डॉट कॉम पर आपको सारी जानकारी मिलेगी। राम वर्मा मेरा चैनल भी है, काफ़ी लोगों ने देखा भी होगा।
ओके, तो यूट्यूब, इंस्टाग्राम भी होगा।
यूट्यूब पर है, इंस्टाग्राम पर भी बहुत अच्छे कंटेंट आ रहे हैं अब daily.
फैंटास्टिक, फैंटास्टिक। तो मैं गाइज मैं वो सारे के सारे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा ताकि आप राम सर से या उनके उनकी टीम से डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। So thank you so much sir, मतलब it was such a pleasure connecting with you, क्योंकि मैं अपनी लाइफ में जो मेरे को आज तक सबसे बड़ा जो सोर्स मिला सीखने का वो किताबें हैं।
Thank you, thank you, thank you, thank you.
तो मेरे को आज लगा कि साक्षात मैं इतनी सारी किताबों से आज सीख के जा रहा हूँ वापस और मुझे खुद बहुत अच्छा लग रहा है। मतलब मेरी जो अ-, अभी की जो वाइब्रेशन है ना वो इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि मुझे एक, एक ना मैं आई थिंक मुझे मैं कहना चाहूँगा कि मैं एक आपसे मिलने के बाद आज मैं एक नया पर्पस क्रिएट होगा मेरा और मैं एक नए पर्पस के साथ जीऊँगा।
The moment you create it, you, you are going to get the one of the most, uh, transformative personality before you. बहुत जल्दी।
अमेजिंग सर, हो सकता है सर वो आप हो।
<laughs> नहीं नहीं, मुझे तो आप ह्यूमिलिटी के साथ ही जीने दें। <laughs> मैं तो धरातल का आदमी हूँ, जमीन से ही मुझे प्यार है।
थैंक यू सर। तो थैंक यू गाइज। अगर आप podcast में यहाँ तक हैं तो मैं इस बात को यकीन के साथ कह सकता हूँ कि इस, इस podcast ने ऑलरेडी आपके थॉट प्रोसेस को बहुत हद तक बदल दिया होगा। और, अ, मैं आपको बस ये भी कहना चाहूँगा कि अगर आप इस तरह का जो कंटेंट है, जो भी डिस्कशन है हमारा, जो हमने समझा, ये ट्रांसफॉर्मेटिव आपको लगा और बहुत वैल्यूएबल लगा, तो पर्सनली राम सर को आप ज़रूर कनेक्ट करना, चाहे वो यूट्यूब के थ्रू हो, उनकी वेबसाइट के थ्रू हो, चाहे इंस्टाग्राम के थ्रू हो, ताकि आप ना वो जो नॉलेज आज पिछले एक डेढ़ घंटे में, दो घंटे में आपने समझी है इस podcast के दौरान, वो डायरेक्ट नॉलेज आपको इनसे मिल सके। बिकॉज कंटेंट इनके पास बहुत सारा है, इतनी सारी बातें, मैं I am sure आपको बाय now you know कि हम कई दिन तक इस बारे में बात कर सकते हैं, ये बातें कभी खत्म ही नहीं होंगी हमारी।
हाँ, नहीं।
तो पर्सनली मेरा रिक्वेस्ट है आप सभी से, और, अ, आपका प्यार यहाँ तक बनने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। और अगर आप चाहते हैं कि कोई और डिवाइन पावर हमारे podcast पर आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, और उनको भी कमेंट करना कि वो हमारी टीम को कांटेक्ट करें ताकि ये प्रोसेस जल्दी से जल्दी हो सके। तो जल्दी मिलते हैं और भी बेहतरीन podcast के साथ। Thank you so much.